जी CFAP 6 आज के लेक्चर का आगाज़ करते हैं। लेक्चर नंबर 12 हमारा। आज के लेक्चर में हम दो स्टैंडर्ड्स कवर करेंगे, एक ISA 500 और एक ISA 501। रीज़न ये है कि ये दोनों छोटे स्टैंडर्ड्स हैं और इसमें ISA 500 आपने कैफ लेवल पे पहले पढ़ा हुआ, इसमें जो कंसेप्ट डिस्कस हुए हैं ज़्यादातर कंसेप्ट आपने पढ़े हुए हैं। 501 आपके लिए नया है, इससे रिलेटेड कंसेप्ट्स आपने आ, शायद इक्का दुक्का कंसेप्ट्स के अलावा और ना पढ़े हो कैफ लेवल पे। 500 डिस्कस क्या करता है? एविडेंस। 500 की सीरीज जितनी भी है इसमें डिफरेंट प्रोसीजर्स और डिफरेंट एरियाज को डिस्कस किया गया है कि इन प्रोसीजर से या इन एरिया से हम कैसे एविडेंस ऑब्टेन कर सकते हैं। ISA 500 की नेचर ये है कि ये जनरल स्टैंडर्ड है, जनरल गाइडेंस प्रोवाइड करता है। फिर इसके बाद जो दूसरे स्टैंडर्ड्स हैं 501, 505, 510, 520, 530, 540, 550, 560, 570, 580, ये किसी ना किसी स्पेसिफिक प्रोसीजर या स्पेसिफिक एरिया को पकड़ के उसके ऊपर हमें गाइडेंस प्रोवाइड करते हैं कि हमने इस प्रोसीजर को एविडेंस ऑब्टेन करने में कैसे यूज़ करना है या इस स्पेसिफिक सिचुएशन में हमने एविडेंस कैसे ऑब्टेन करना है। तो जनरल गाइडेंस जो हमें मिलती है कि ऑडिट एविडेंस कैसे ऑब्टेन करना है हमने, जनरल गाइडेंस, वो ISA 500 में है। और फिर उसके बाद स्पेसिफिक प्रोसीजर और स्पेसिफिक सिचुएशंस में हमने कैसे एविडेंस ऑब्टेन करना है, ये गाइडेंस हमें मिलती है ISA 501 से ऑनवर्ड 500 की सीरीज और 600 की सीरीज भी इसमें शामिल कर लें, वो भी एविडेंस रिलेटेड ही है। तो आज स्टार्ट करेंगे हम 500। बेसिक कंसेप्ट ये रिलेट करता है रीजनेबल एश्योरेंस से। आपको पता है ऑडिट एंगेजमेंट में हम रीजनेबल एश्योरेंस ऑब्टेन करते हैं। रीजनेबल एश्योरेंस कैसे हासिल होती है? एविडेंस से, और सिर्फ एविडेंस नहीं, सफिशिएंट अप्रोप्रिएट ऑडिट एविडेंस से। एविडेंस को सफिशिएंट भी होना चाहिए, अप्रोप्रिएट भी होना चाहिए। एश्योरेंस ऑब्टेन करनी है रीजनेबल एश्योरेंस, रीजनेबल एश्योरेंस कैसे मिलेगी? एविडेंस से। एविडेंस कैसे मिलेगा? प्रोसीजर से। तो ISA 500 का अगर आप ओवरव्यू लें, देखिए आपको ये स्टैंडर्ड दो हिस्सों में बटा हुआ मिलेगा, दो हिस्सों में डिवाइडेड है। एक हिस्सा डिस्कशन करता है एविडेंस के ऊपर कि आपने जो एविडेंस ऑब्टेन करना है वो कैसा होना चाहिए, और दूसरा हिस्सा डिस्कशन करता है प्रोसीजर्स के ऊपर कि इस एविडेंस को ऑब्टेन करने के लिए आपने कौन से प्रोसीजर परफॉर्म करना है। ठीक है, और याद रखिए ये जो 500 और 500 की सीरीज में स्टैंडर्ड्स हैं ये आपके दूसरे टॉपिक्स में भी काम आ सकते हैं, खासतौर पे रिस्क असेसमेंट में, क्योंकि आपको पता है रिस्क असेसमेंट के क्वेश्चन का लाजमी हिस्सा होता है, हमने प्रोसीजर बताने होते हैं। तो मैं भी इस 500 की सीरीज और 600 की सीरीज में कोई स्पेसिफिक वो सिचुएशन उठा ले और उसे रिस्क असेसमेंट में इंक्लूड कर दें।
ठीक है, हम जो आज स्पेसिफिकली स्टैंडर्ड कवर करने जा रहे हैं 500 और 501, इसमें जहन में रखिएगा एग्जाम में, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम स्टैंडर्ड्स को देखें तो कुछ स्टैंडर्ड ऐसे होते हैं जिनमें से बड़ा क्वेश्चन वो सेट करता है, 7 8 10 12 नंबर का, और कुछ स्टैंडर्ड ऐसे होते हैं जो छोटे स्टैंडर्ड्स हैं, उनमें से बड़ा क्वेश्चन एक्सपेक्टेड नहीं है, नॉर्मली टेस्ट नहीं करता, कभी कभार कर दे तो एक अलग चीज़ है, नॉर्मली टेस्ट नहीं करता, उनको फिर कैसे टेस्टिंग होती है किसी ना किसी दूसरे स्टैंडर्ड के साथ। आज का जो 500 और 501 के स्टैंडर्ड है, ये दोनों, इनमें एक्सपेक्टेड यही है कि बड़ा क्वेश्चन नहीं बनाएगा जो कि सिर्फ और सिर्फ इन स्टैंडर्ड के ऊपर बेस कर रहा हो, लेकिन इन स्टैंडर्ड में से कंसेप्ट कोई उठा के किसी दूसरे क्वेश्चन के साथ मर्ज कर सकता है, ये वो ज़रूर कर सकता है। ठीक है, 500 के दो मैंने आपको बताया, दो बड़े हिस्से, दो बड़े पार्ट्स क्या हैं इस स्टैंडर्ड के, एक ऑडिट एविडेंस को डील करता है और दूसरा प्रोसीजर को। पहले हम पार्ट ए डिस्कस करेंगे, एविडेंस, क्योंकि पहले एविडेंस, और एविडेंस का एविडेंस कैसे मिलेगा? प्रोसीजर से, प्रोसीजर की डिस्कशन उसके बाद होगी। स्टैंडर्ड ये कहता है कि ऑडिटर ने जो एविडेंस ऑब्टेन करना है वो सफिशिएंट अप्रोप्रिएट होना चाहिए। क्या होना चाहिए? सफिशिएंट। एविडेंस कहते हैं किसको है? एविडेंस का मतलब है हर वो इंफॉर्मेशन जो ऑडिटर यूज करता है अपने ओपिनियन, अपने कंक्लूजन पे पहुंचने के लिए। जैसे अगर ऑडिटर इन्वेंट्री को वेरीफाई करता है, उसकी फिजिकल एग्जिस्टेंस को कंफर्म करता है स्टॉक टेकिंग के जरिए से, ये जानने के लिए कि क्या बैलेंस शीट में जो अमाउंट इन्वेंट्री की शो हो रही है वो ठीक है कि नहीं, तो ये स्टॉक काउंट करना, ये उसके लिए उसका क्या है, जो उसने स्टॉक काउंट किया, ये प्रोसीजर स्टॉक काउंट से जो उसे एविडेंस मिला कि इन्वेंट्री सही फेयरली स्टेटेड है कि नहीं, ये उसका एविडेंस है। इसकी बेस पे वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का कंक्लूजन पे पहुंचेगा कि ओवरऑल फाइनेंशियल स्टेटमेंट ठीक है कि नहीं। इसी तरह अगर ऑडिटर ये देखने के लिए कि सेल्स जेन्युइन है कि नहीं, सेल का सैंपल सेलेक्ट करता है और उसके रिकैलकुलेशन करता है, सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट देखता है, गुड डिस्पैच नोट वगैरह, क्रेडिट अप्रूवल वगैरह, ये प्रोसीजर परफॉर्म कर रहा है अगर वो सेल इनवॉइस को इंस्पेक्ट कर रहा है। इससे क्या होगा? इससे उससे एविडेंस मिलेगा कि सेल्स का एरिया ठीक है कि नहीं, इसमें कहीं कोई मिस स्टेटमेंट, स्कोप लिमिटेशन नहीं है, और फिर वो इस एविडेंस को यूज करेगा अपनी रिपोर्ट में ओपिनियन एक्सप्रेस करने के लिए। स्टैंडर्ड ये कहता है एविडेंस को सफिशिएंट अप्रोप्रिएट होना चाहिए। सफिशिएंसी को वो कहता है ये है measure of quantity, sufficiency is a measure of quantity of evidence and appropriateness is a measure of quality of evidence. फर्ज कीजिए आप एक क्लाइंट का ऑडिट करने के लिए गए, वहां पे सेल्स की 500 इनवॉइसेस रिकॉर्ड हुई, क्या आप उनमें से तीन इनवाइसेस का सैंपल सेलेक्ट किया और देखा वो बिल्कुल ठीक थी? आप तीन इनवाइसेस, 500 में से तीन इनवाइसेस की बेसिस पे इस नतीजे पे पहुंच जाएंगे कि सेल्स का एरिया ठीक है? नहीं। हालांकि हमें पता है ऑडिटर सैंपल बेस पे काम करता है, हंड्रेड परसेंट टेस्टिंग नहीं करता, हमें ये पता है। लेकिन इसका ये मतलब भी नहीं है कि ऑडिटर जो है वो सिर्फ तीन चार पाँच या दो तीन परसेंट ट्रांजैक्शंस को वेरीफाई कर लें। वो एक रीजनेबल क्वांटिटी ऑफ एविडेंस उसने ऑब्टेन करना होता है। इसी का नाम है सफिशिएंसी, कि हमारा ऑडिट एविडेंस सफिशिएंट होना है। बेशक सैंपल बेस पे काम करे लेकिन सैंपल रीजनेबल होना चाहिए, क्वांटिटी। अच्छा चलिए दूसरी चीज अप्रोप्रिएटनेस। अप्रोप्रिएटनेस का मतलब क्या है? Quality of evidence. क्या मैं सीएफओ से इंक्वायरी करके ज़बानी कलामी पूछ के कि सर आप क्रेडिट सेल करने से पहले उसकी अप्रूवल देते हैं, ज़बानी कलामी पूछ लूँ और एक नहीं दस दफ़ा पूछूं या दस लोगों से पूछूं और दस के दस लोग मुझे ये कहे जी सर जी क्रेडिट अप्रूवल होती है। क्वांटिटी वाइज अगर आप देखें तो शायद ये सफिशिएंट हो जाए, ठीक है भैया। ऑर्गेनाइजेशन में टोटल अगर पंद्रह लोग काम कर रहे हैं, दस लोगों से आपने एक क्वेश्चन पूछा और दस ने एक, एक ही तरह का जवाब दिया, सफिशिएंसी तो है, लेकिन आपके ख्याल में क्या अप्रोप्रिएटनेस है? ये एविडेंस अप्रोप्रिएट है? आपको ज़बानी कलामी एतबार कर लेना चाहिए लोगों की बातों पे? इसका जवाब है नहीं। तो एविडेंस में सफिशिएंसी भी होनी चाहिए और एविडेंस में अप्रोप्रिएटनेस भी होनी चाहिए। अप्रोप्रिएटनेस का मतलब क्या है? अप्रोप्रिएटनेस है मेजर ऑफ क्वालिटी, यानी एविडेंस रिलायबल भी होना चाहिए, रिलायबल भी होना चाहिए। तो दो कैरेक्टरिस्टिक्स हमारे एविडेंस में होनी चाहिए, सफिशिएंसी और अप्रोप्रिएटनेस। अब वो आगे फर्दर स्टैंडर्ड में इन चीज़ों को डिटेल में डिस्कस करता है। सफिशिएंसी जो है वो कैसे डिसाइड होती है कि कितना एविडेंस सफिशिएंट होगा। याद रखिएगा सैम्पलिंग स्टैंडर्ड ने अलाउ की है, लेकिन सैम्पलिंग कितने परसेंट होनी चाहिए ये किसी स्टैंडर्ड में नहीं लिखा हुआ। वो हमें सिर्फ कुछ फैक्टर्स देता है और हमारी जजमेंट पे बात छोड़ देता है। कहता है आप डिसाइड कीजिए कि इस सिचुएशन में आपने कितने परसेंट काम करना है, थर्टी परसेंट करना है, फिफ्टी परसेंट करना है, सेवेंटी परसेंट करना है। इवन किसी एरिया में, किसी एरिया में अगर हम हंड्रेड परसेंट टेस्टिंग भी करना चाहें, वो कहता है हो सकता है ऐसा, आप कर सकते हैं। तो एग्जैक्ट हमारी टेस्टिंग का लेवल क्या होगा ये किसी स्टैंडर्ड ने नहीं बताया, ये किसने डिसाइड करना है? ऑडिटर ने। लेकिन उसने डेफिनेटली ये चीज़ कुछ फैक्टर्स को सामने रख के डिसाइड करना है। तो सफिशिएंसी इफेक्टेड बाय रिस्क और quality of evidence. Risk common sense की बात है, रिस्क ज़्यादा प्रोसीजर ज़्यादा। और दूसरी बात क्या कह रहा है? Quality of evidence. अच्छा ये इंटरेस्टिंग चीज़ है, क्वालिटी ऑफ एविडेंस हालांकि उसने अलहदा से भी डिस्कस किया है, लेकिन साथ ही साथ उसने ये भी हमें कंसेप्ट दे दिया कि सफिशिएंसी क्वालिटी ऑफ एविडेंस पे डिपेंड करती है। इसका मतलब क्या है? अगर क्वालिटी अच्छा, इसका मतलब गौर से सुनिएगा, अगर अच्छी क्वालिटी का एविडेंस मिल गया ना तो आप कम एविडेंस भी ऑब्टेन कर सकते हैं। लेकिन अगर पुअर क्वालिटी का एविडेंस है, ज्यादा एविडेंस ऑब्टेन करने से बात नहीं बनेगी, ये ज़हन में रखिएगा। यानी ये वाइस वर्सा की सिचुएशन नहीं है, एविडेंस अच्छा है क्वांटिटी कम कर लो, एविडेंस अच्छा नहीं है ज्यादा क्वांटिटी पुअर एविडेंस को कंपनसेट नहीं करेगी, नहीं करेगी। यानी क्वांटिटी पे वो कंप्रोमाइज कर रहा है, क्वालिटी पे नहीं कर रहा। क्वालिटी अच्छी है, कह रहा है क्वांटिटी कम कर दो, लेकिन अगर क्वालिटी पुअर है, कहता है नहीं, फिर आपने रिलायबल एविडेंस की तरफ जाना है। Appropriateness is a measure of quality. Quality का मतलब क्या है? एविडेंस को रेलिवेंट भी होना चाहिए, एविडेंस को रेलिवेंट भी होना चाहिए और रिलायबल भी होना चाहिए। ये लिंकिंग ज़हन में रखिएगा, एविडेंस, सफिशिएंट, अप्रोप्रिएटनेस। अप्रोप्रिएटनेस के आगे दो पॉइंट उसने बताए, कौन कौन से? रेलिवेंट और रिलायबल। रेलिवेंट का मतलब क्या है? सिंपल, आपका जो प्रोसीजर है और जिस असर्शन को आप वेरीफाई करने जा रहे हैं उनमें एक लॉजिकल कनेक्शन होना चाहिए। आपको पता है, हम प्रोसीजर, मुझे बताइए, हम जो प्रोसीजर परफॉर्म करते हैं वो एरिया लेवल पे परफॉर्म करते हैं कि असर्शन लेवल पे? प्रैक्टिस असर्शन लेवल पे। आप कभी भी इन्वेंट्री को प्रोसीजर से ये नहीं कहेंगे मैंने इस प्रोसीजर से इन्वेंट्री को वेरीफाई किया। स्टैंडर्ड ये कहते हैं नहीं, इन्वेंट्री की असर्शंस हैं। आप ये कहेंगे मैंने इस प्रोसीजर से इन्वेंट्री की एग्जिस्टेंस को वेरीफाई किया, मैंने इस प्रोसीजर से इन्वेंट्री की कंप्लीटनेस को, उसकी वैल्यूएशन एलोकेशन को वेरीफाई किया। जब सारी असर्शंस पूरी हो जाती हैं उसका मतलब यह है कि आपने इन्वेंट्री को वेरीफाई कर लिया। और जब सारे एरियाज वेरीफाई हो जाते हैं इसका मतलब क्या है? आपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट को वेरीफाई किया। तो हम डायरेक्टली, हमारे प्रोसीजर डायरेक्टली फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को या डायरेक्टली एरिया को वेरीफाई नहीं कर रहे होते। वो किस तरीके से वर्क करते हैं? प्रोसीजर वेरीफाई करते हैं असर्शंस को। जब सारी असर्शन वेरीफाई हो जाए एरिया वेरीफाई हो गया। जब सारे एरियाज वेरीफाई हो गए फाइनेंशियल स्टेटमेंट वेरीफाई होगी, तब हमारा ऑडिट मुकम्मल होता है। तो इसीलिए कहता है कि आप जो प्रोसीजर परफॉर्म करेंगे वो आपने असर्शन से रिलेट करना है। जो आप एविडेंस ऑब्टेन करेंगे पहले हर असर्शन का एविडेंस ऑब्टेन करेंगे। जब सारी असर्शन का एविडेंस मिल गया इसका मतलब एरिया कंप्लीट, एरिया का एविडेंस मिल गया। और अब ये आपको सिखा रहा है कि प्रैक्टिकली जब आप असर्शन लेवल पे प्रोसीजर परफॉर्म करेंगे ना तो क्या-क्या मुश्किलें आपको आ सकती हैं। सबसे पहली चीज़ वो कहता है डिपेंड करता है कि आप, आपने जब एविडेंस लेना है ना किसी भी चीज़ के ऊपर, पहली चीज़ आपने ये जहन में रखनी है आप ओवर स्टेटमेंट को वेरीफाई कर रहे हैं कि अंडर स्टेटमेंट को। या इसे असर्शन की लैंग्वेज में अगर बात करें, असर्शन की लैंग्वेज में क्लासेस ऑफ ट्रांजैक्शन में, तो वो कह रहा है कि आप ये देखो कि आप अकरेंस को वेरीफाई कर रहे हो या कंप्लीटनेस को, या अकाउंट बैलेंस का एरिया बैलेंस शीट का, तो आप देखो कि आप एग्जिस्टेंस को वेरीफाई कर रहे हो या कंप्लीटनेस को, दोनों में प्रोसीजर फर्क है। खास तौर पे एग्जाम्पल किस लिए हमें देता है, आपने अकाउंटिंग में, सॉरी अकाउंटिंग में नहीं मैथ्स में पढ़ा होगा, A into B is equal to B into A, simple equation. लेकिन ऑडिट में क्या सिखा रहा है आपको, कह रहा है अगर आप पॉइंट ए से पॉइंट बी की तरफ जाएं तो एविडेंस कोई और मिलता है, और पॉइंट बी से पॉइंट ए की तरफ आए एविडेंस कोई और मिलता है। जैसे अगर आप देखें सेल्स की ट्रांजैक्शन में क्या होता है, पहले सेल्स ऑर्डर, गुड डिस्पैच हुई, फिर सेल इनवाइस और वो लेजर में रिकॉर्ड हुई। अगर आप सैंपल उठाएं गुड्स डिस्पैच नोट का और चेक करें कि इनवाइस बनी अकाउंट्स में रिकॉर्ड हुई कि नहीं है, ये भी एक ही ट्रांजैक्शन साइकिल का के ऊपर स्टेप। और अगर आप रिकॉर्डेड अमाउंट में से सैंपल उठाएं और वाउच बैक करें, देखें गुड डिस्पैच नोट है कि नहीं इसका है, ये भी सेल्स का ट्रांजैक्शन साइकिल, ट्रांजैक्शन सेम है लेकिन असर्शन डिफरेंट हो जाती है। अगर आपका मकसद ये है, आपने ये देखना है कि सेल्स ओवरस्टेटेड तो नहीं, सेल्स की अकरेंस को वेरीफाई करना है। अकरेंस का मतलब क्या है कि जो सेल्स रिकॉर्ड हुई है एक्चुअली अकर हुई है कि नहीं, तो आप क्या करेंगे, सैंपल कहां से उठाएंगे, रिकॉर्डेड अमाउंट से। रिकॉर्डेड अमाउंट से। रिकॉर्डेड अमाउंट का मतलब क्या है, जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में रिकॉर्ड हो चुकी है। आप लेजर में से रिकॉर्डेड सेल्स ट्रांजैक्शन का सैंपल उठाएंगे और देखेंगे गुड डिस्पैच नोट है कि नहीं। और अगर आप कंप्लीटनेस, आप ये इंश्योर करना चाहते हैं परचेजेस सारी की सारी रिकॉर्ड होगी है कि नहीं, ऐसा तो नहीं कि कोई परचेजेस हुई हो रिकॉर्ड ना हुई हो। कंप्लीटनेस को चेक करना चाहते हैं, किस असर्शन को, कंप्लीटनेस को। अब क्या करेंगे, अब कहां से उठाएंगे सैंपल, अब, अब सैंपल आपने सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट से उठाना है। यानी अब आपका सैंपल क्या होगा, गुड्स परचेजेस की बात कर रहे हैं, अगर सैंपल उठाएंगे गुड रिसीट नोट कर देखेंगे रिकॉर्ड हुआ कि नहीं हुआ। फर्क समझ आया आपको, ये समझा रहा है। अच्छा, ये बातें आपसे पूछेगा नहीं एग्जाम में कि रेलिवेंस के प्रोसीजर, लेकिन ये कंसेप्ट्स आपके प्रोसीजर डिसाइड करने में यूज होंगे। ये इस बात से एग्री करते हैं, एक ही एरिया के ऊपर अगर आप ओवर स्टेटमेंट की असर्शन को यूज, सॉरी ये असर्शन नहीं है बेसिकली, लेकिन ओवर स्टेटमेंट अंडर स्टेटमेंट के अल्फाज से कंसेप्ट आसानी से समझ आ जाता है, इसीलिए मैं समझाते हुए ये वर्ड यूज करता हूँ, वरना असल में ओवर स्टेटमेंट का मतलब क्या है, अकरेंस, और अंडर स्टेटमेंट का मतलब क्या है, जब हम ये कहते हैं कि जी हम ये देखेंगे कि ये अंडरस्टेटेड तो नहीं है, तो हम क्या चेक कर रहे हैं कि ये कंप्लीट है कि नहीं, कंप्लीटनेस।
कंप्लीटनेस की assertion income statement balance sheet दोनों के लिए सेम है, लेकिन ओवर स्टेटमेंट की assertion classes of transaction and income statement के लिए अकरेंस का वर्ड होता है और बैलेंस शीट के लिए एग्जिस्टेंस का। अच्छा, अब एक ही प्रोसीजर है, अगर आपने मुझे इनमें फ़र्क बता दिया तो मैं समझ जाऊंगा, ये कंसेप्ट समझ आ गया आपको। हम ऑडिट में दो प्रोसीजर परफॉर्म करते हैं। पहला प्रोसीजर, बैलेंस शीट डेट पे जो क्रेडिटर रिकॉर्ड हुए थे उनका सैंपल सेलेक्ट किया और अब दोनों पहले प्रोसीजर सुन लेने हैं। सैंपल सेलेक्ट किया और देखा ईयर एंड के बाद उनको पेमेंट हो गई कि नहीं, ये पहला प्रोसीजर। दूसरा प्रोसीजर, ईयर एंड के बाद जो पेमेंट हुई थी उनका सैंपल सेलेक्ट किया और देखा कि ये पेमेंट जिन लोगों को हुई है ईयर एंड पे उनकी लाइबिलिटी रिकॉर्ड हुई थी कि नहीं, क्योंकि जाहिर है ईयर एंड के बाद जो पहला दूसरा हफ्ता पेमेंट होती है वो नॉर्मली पिछले साल की लाइबिलिटीज की पेमेंट होती है। बताइए, दोनों दिखने में बज़ाहिर एक ही सही, एक ही चीज लग रही है, एक ही प्रोसेस लग रहा है, क्या फर्क है ऑडिट पॉइंट ऑफ व्यू से दोनों में? यस, क्या फर्क है? पहले में जो असर्शन वेरीफाई हो रही है वो कौन सी है? वो कौन सी है? वो एग्जिस्टेंस, जिसमें हम सैंपल सेलेक्ट करके रिकॉर्डेड अमाउंट का बाद में देख रहे हैं पेमेंट, और जिसमें हम पहले पेमेंट्स देख रहे हैं फिर देख रहे हैं रिकॉर्डेड हुई है कि नहीं, वो कंप्लीटनेस है। तो फर्क समझ आया? ये बता रहा है आपको कि हर असर्शन के लिए प्रोसीजर डिफरेंट है। इस असर्शन के लिए प्रोसीजर कुछ और होगा, इस असर्शन के लिए प्रोसीजर कुछ और होगा। प्रोसीजर रिलेट एक ही साइकिल से कर रहे होंगे। दूसरा असूल हमें बता रहा है कि एक प्रोसीजर जो एक असर्शन के लिए रेलिवेंट है, हो सकता है वो दूसरी असर्शन के लिए रेलिवेंट ना हो। ये समझ में आने वाली बात है, ये आसान है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि हर असर्शन के लिए अलग प्रोसीजर थे। बाज़ औक़ात ऐसा होता है हमारे एक तीर से एक शिकार होता है, यानी एक प्रोसीजर से एक असर्शन वेरीफाई होती है। बाज़ औक़ात ऐसा होता है एक तीर से दो शिकार हो जाते हैं, बल्कि तरीके से अगर प्रोसीजर परफॉर्म करें तीन शिकार भी हो जाते हैं। शिकार से क्या मतलब? असर्शन, ठीक है। अगर फर्ज कीजिए हमने क्या किया, क्लाइंट से जाके कहा कि आपके पास जितने भी फिक्स एसेट्स हैं, जितने भी व्हीकल्स हैं, उनके टाइटल डॉक्यूमेंट्स हमें दिखाइए। कौन सी असर्शन हम वेरीफाई कर रहे हैं? राइट्स एंड ऑब्लिगेशन। सिर्फ एक ही असर्शन हो रही है और तो कोई नहीं हो रही। अगर हम, ये है एक प्रोसीजर, क्या ये प्रोसीजर टाइटल डॉक्यूमेंट्स को इंस्पेक्ट करना व्हीकल की एग्जिस्टेंस के बारे में एविडेंस दे रहा है हमें?
नहीं दे रहा। टाइटल डॉक्यूमेंट देखने का ये मतलब थोड़ी है व्हीकल भी मौजूद होगा, लाजमी तो नहीं है। इसी तरह अगर व्हीकल की फिजिकल इंस्पेक्शन करते हैं जाके, ये कौन सा एविडेंस देगा हमें उसकी एग्जिस्टेंस के बारे में? क्या फिजिकल इंस्पेक्शन व्हीकल की उसके राइट्स एंड लाइबिलिटीज के बारे में कोई एविडेंस दे रही है? नहीं। यही सिखा रहा है दूसरे पॉइंट में कि जो एक असर्शन के लिए प्रोसीजर है रेलिवेंट, लाजमी नहीं दूसरे के लिए भी हो, ठीक है। लेकिन एक प्रोसीजर क्या एक से ज्यादा असर्शन के लिए रेलिवेंट हो सकता है? हो भी सकता है। एक प्रोसीजर जो एक असर्शन के लिए रेलिवेंट है, हो सकता है वो दूसरे असर्शन के लिए रेलिवेंट हो, हो सकता है दूसरी असर्शन के लिए रेलिवेंट ना। अभी मैंने आपको जितनी भी एग्जांपल दी उनमें एक प्रोसीजर एक ही असर्शन के लिए रेलिवेंट था। अब मैं एग्जांपल देने जा रहा हूं जिसमें एक प्रोसीजर एक से ज्यादा असर्शन के लिए रेलिवेंट है और जो हमारे आज के 501 का हिस्सा भी है, वो क्या है? Physical inventory count. अगर हम फिजिकल इन्वेंट्री काउंट करने जा रहे हैं, क्लाइंट से लिस्ट ली, अब ये दोनों कंसेप्ट मैं इकट्ठे एग्जांपल दे रहा हूं इसमें दोनों की। क्लाइंट से लिस्ट लेते हैं स्टॉक शीट की, सैंपल बेस पे सेलेक्शन करके देखते हैं फिजिकली मौजूद है कि नहीं। एक प्रोसीजर है, इससे कौन सी असर्शन वेरीफाई हो रही है? एग्जिस्टेंस। और अगर हम अब देखिए थोड़ा सा चेंज कर रहा हूं, जो फिजिकली मौजूद है इन्वेंट्री आइटम्स, इनका सैंपल सेलेक्ट करके देखें लिस्ट में मौजूद है कि नहीं। अब कंप्लीटनेस, अब देखिए प्रोसीजर ओवरऑल एक ही है, ओवरऑल प्रोसीजर स्टॉक काउंट, उसमें थोड़ी सी चेंजेस करके आपने स्टॉक काउंट में इन्वेंट्री की एग्जिस्टेंस भी चेक कर ली, इन्वेंट्री की कंप्लीटनेस भी चेक कर ली, और अगर थोड़ी सी और मॉडिफिकेशन कर लें प्रोसीजर में, आप फिजिकल कंडीशन, फिजिकल एग्जिस्टेंस देखने के साथ साथ इन्वेंट्री की कंडीशन भी देख लें, खराब तो नहीं है, एक्सपायर्ड तो नहीं है, यूजेबल कंडीशन में है, ये भी देख लें, तो इससे कौन सी असर्शन अब वेरीफाई हो रही है? और वैल्यूएशन एंड एलोकेशन। तो एग्री करते हैं इस चीज से कि एक प्रोसीजर से एक से ज्यादा असर्शन हो सकता है, दूसरी असर्शन के लिए रेलिवेंट हो, हो सकता है ना भी हो प्रोसीजर। पहले मैं क्या सीखा कि हर असर्शन को हमने वेरीफाई करना है, हर असर्शन के लिए प्रोसीजर डिफरेंट होंगे। दूसरे में क्या कहा कि एक प्रोसीजर जो एक असर्शन के लिए रेलिवेंट है दूसरे के लिए रेलिवेंट हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। पहले में हमने ये सीखा है हर असर्शन को वेरीफाई करना है, दूसरे में सीखा है एक असर्शन के लिए जो रेलिवेंट प्रोसीजर दूसरे के लिए मे बी रेलिवेंट ना हो, मे बी समटाइम हो भी जाता है, जैसे मैंने एक से तीन की एग्जांपल दी। फिर क्या कह रहा है, अगर आपको क्लाइंट के सिस्टम की ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस देखनी है कि क्लाइंट का system, internal control system internally client के जो पॉलिसी एंड प्रोसीजर है वो ठीक तरीके से काम कर रहे हैं कि नहीं, तो आपने क्या करना है उसके लिए टेस्ट ऑफ कंट्रोल परफॉर्म करना है। और अगर आप क्लाइंट की फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को देखना चाह रहे हैं, उसमें मिस स्टेटमेंट डिटेक्ट करना चाह रहे हैं, तो आपने टेस्ट ऑफ डिटेल या सब्सटेंटिव प्रोसीजर कह लें, टेस्ट ऑफ डिटेल या सब्सटेंटिव प्रोसीजर परफॉर्म करना है। इनके बारे में, इन दो के बारे में अभी डिटेल डिस्कशन आगे आएगी जब हम प्रोसीजर की तरफ जाएंगे। पहले बताइए ये रेलिवेंस ऑफ एविडेंस समझ आया? रेलिवेंस ऑफ एविडेंस में उसने हमें क्या सिखाया कि हमने प्रोसीजर परफॉर्म करना है डिफरेंट असर्शन के लिए, जिस असर्शन को वेरीफाई कर रहे हैं हमने अपना प्रोसीजर उसके लिहाज से डिसाइड करना है। कैफ लेवल पे क्या होता था, वो नॉर्मली आपसे रिक्वायर नहीं करता था, वो कहता था इन फिक्स एसेट को वेरीफाई करने के लिए प्रोसीजर बता दो, वो कहता था क्रेडिटर को वेरीफाई करने के प्रोसीजर बता दो। लेकिन यहाँ पे वो आपको एरिया लेवल पे नहीं, असर्शन लेवल पे प्रोसीजर पूछेगा। इसीलिए असर्शन वाले कंसेप्ट्स को खास तौर पे आपने समझना है कि स्पेसिफिक कोई भी एक एरिया की स्पेसिफिक असर्शन है, कहेगा इसके ऊपर प्रोसीजर बताओ, ये चेक करने के लिए कि क्या आपको पता है कि ये प्रोसीजर इस असर्शन से रेलिवेंट है क्या।
सर ये कंप्लीटनेस की असर्शन है, ये रिलायबल असर्शन है एसेट्स के केस में।
ठीक है जी, कंप्लीटनेस। अच्छा देखें एक और कंसेप्ट, अच्छा किया इन्होंने क्वेश्चन पूछ लिया। कुछ चीजें स्टैंडर्ड में इस जगह पे उसने नहीं लिखी हुई, ठीक है। इनका क्वेश्चन एक यही है, उन्होंने कहा सर क्या हम हर असर्शन के लिए एक बराबर प्रोसीजर परफॉर्म करेंगे? यानी हमने ये बात तो लिखी पड़ी है ना कि हमने अकाउंट बैलेंस की जो जो एरियाज है हर एरिया की हर असर्शन को वेरीफाई करना है, एग्री करते हैं ना इसे? क्या उसको वेरीफाई करने के लिए प्रोसीजर एक जैसे होंगे? इसका जवाब है नहीं, हमारी रिस्क असेसमेंट पे डिपेंड करता है। कुछ एरियाज में प्रोसीजर हाई, कुछ एरिया में प्रोसीजर, जिन एरिया में रिस्क हाई है वहां पे हाई, जिन में लो वहां पे लो। अब रिस्क असेसमेंट भी याद रखें असर्शन लेवल पे होती है। तो इन्वेंट्री में नॉर्मली एसेट्स के केस में एग्जिस्टेंस की असर्शन मोर रिस्की है और लाइबिलिटीज के केस में कंप्लीटनेस की असर्शन मोर रिस्की है। यानी एसेट्स के केस में हमने ये ज्यादा, हमारे लिए ज्यादा अहम ये होगा एसेट एग्जिस्ट करते हैं कि नहीं जो बैलेंस शीट में लिखे हैं, और कंप्लीटनेस के केस में क्या होगा कि लाइबिलिटीज पूरी की पूरी रिकॉर्ड कर ली है।
लेकिन सर ये रिस्क एसेट में भी तो हो सकता है ना, यानी कि वो
हर रिस्क, ये देखें मैंने इसीलिए कहा असर्शन हर एरिया की हर असर्शन को वेरीफाई करना है, ठीक है। कंप्लीटनेस का रिस्क एसेट्स में भी हो सकता है, मैंने ये तो सिखाया ही नहीं, सिखा ही नहीं रहा कि आपने कुछ असर्शन को वेरीफाई करना कुछ को नहीं करना, करना हर एक को है। हाँ, जिन असर्शन में रिस्क ज्यादा होगा ज़्यादा। अब मुझे ये बताएं, स्टैंडर्ड्स हमारे कुछ ज़्यादा अहम है, कुछ कम अहम है, कुछ में उसने पिछले दो साल से क्वेश्चन नहीं पूछा। अब मैं क्या करूं? क्या मैं जो ज़्यादा अहम है उनके ऊपर ज़्यादा प्रोसीजर परफॉर्म करूं, ज़्यादा उन, उन, उनके ऊपर एक्सप्लेनेशन आपके साथ शेयर करूं, और कम वाले की हम प्रैक्टिस कम करें, टाइम कम लगाए? ऐसे होना चाहिए कि कम वालों को बिल्कुल ही छोड़ दूं। रैशनल डिसीजन क्या है कि भाई बिल्कुल नहीं छोड़ना किसी चीज़ को, ठीक है। रिस्क हर जगह पे है, क्वेश्चन एग्जाम में किसी भी स्टैंडर्ड में से पूछ सकता है, कवर हमने हर स्टैंडर्ड को करना है। हाँ, एग्जाम इंपॉर्टेंस को सामने रखते हुए कुछ टॉपिक्स के ऊपर हम ज़्यादा काम करेंगे, कुछ के ऊपर कम। एग्जैक्टली प्रैक्टिकली इसे राइटर करता है। असर्शन हर एक वेरीफाई होगी, कुछ असर्शन के प्रोसीजर ज़्यादा होंगे, कुछ के कम होंगे। नेक्स्ट, रिलायबिलिटी ऑफ एविडेंस। कहता है एविडेंस आपको डिफरेंट सोर्सेज से मिलता है, याद है आपको? डिफरेंट सोर्सेज से एविडेंस मिलता है। क्या सोर्सेज थे? सोर्सेज ऑफ एविडेंस क्या थे? हमने अपने एक मिनट, हमने किस स्टैंडर्ड में पढ़ा था? 200 में, शाबाश, ठीक है। 500 में दोबारा वही कंसेप्ट उसने डिस्कस किया, लेकिन यहाँ पे मैं पढ़ा नहीं रहा, अब सिर्फ लिंक करवाऊंगा। 200 में हमने क्या पढ़ा था? सोर्सेज क्या हो सकते हैं? इंटरनल हो सकता है, एक्सटर्नल हो सकता है, एक्सेप्टेंस एंड कंटिन्यूस प्रोसीजर से हो सकता है, ड्यूरिंग ऑडिट हो सकता है, ज़्यादातर प्रोसीजर हम लेते हैं, मैनेजमेंट से ले सकते हैं, आउटसाइड पार्टी से ले सकते हैं, प्रीवियस ईयर से भी एविडेंस लिया जा सकता है, यानी एविडेंस डिफरेंट सोर्सेज से लिया जाता है। मुझे बताइए क्या हर सोर्स से जो एविडेंस हमें मिलता है वो एक जैसा होता है? फर्ज कीजिए, मुझे एग्जाम्पल के लिए बता कह रहा हूँ, ये इन भाई ये अक्सर झूठ बोलते हैं, ये भाई अक्सर सच बोलते हैं, दोनों ने किसी एक बात के ऊपर सेम स्टेटमेंट दी, क्या मेरा रिलायबिलिटी का लेवल दोनों के लिए एक जैसा होगा? नहीं। जो नॉर्मली सच बोलता है मेरा उसके ऊपर हाई रिलायबिलिटी होगी, और जो नॉर्मली झूठ बोलता है उसकी कम। या इसी तरह एक स्टेटमेंट में फर्ज कीजिए इनका पर्सनल इंटरेस्ट है, इनका पर्सनल इंटरेस्ट नहीं है, वो स्टेटमेंट दोनों देंगे, जिसका पर्सनल इंटरेस्ट होगा मेरे लिए उसकी रिलायबिलिटी कम होगी कि कहीं ये पर्सनल बेनिफिट लेने के लिए स्टेटमेंट नहीं देते। इसी तरह हमें रिलायबिलिटी में ये कंसेप्ट समझा रहा है कि रिलायबिलिटी आपको डिफरेंट सोर्सेज से एविडेंस मिलेगा, हर सोर्स का एविडेंस इक्वली रिलायबल नहीं होता। कुछ सोर्सेज से, कुछ जगहों से, कुछ सिचुएशन में जो हमें कुछ सर्कमस्टेंसेस में एविडेंस मिलता है वो ज़्यादा रिलायबल होता है और कुछ में कम। अब हमें एग्जाम्पल दे रहा है, ये कुछ एग्जाम्पल है जो स्टैंडर्ड ने दिया, इसके अलावा भी एग्जाम्पल पॉसिबल है। जैसे स्टैंडर्ड क्या कहता है, क्लाइंट का internal control normally, normally internal documents less reliable होती है, एक्सटर्नल डॉक्यूमेंट मोर रिलायबल होती है। क्या कहना चाह रहा है? With in the entity evidence मिलेगा वो लेस रिलायबल है, आउटसाइड the entity ज्यादा रिलायबल है। सेल इनवाइस बताइए ज्यादा रिलायबल है या के डेटर से कंफर्मेशन लेटर मिला? क्यों? एक्सटर्नल है।
मैनेजमेंट तो अपने फायदे के लिए हो सकता है वो फॉर्जरी करे डॉक्यूमेंट्स में, थर्ड पार्टीज नॉर्मली फॉर्जरी नहीं करते। इसी तरह जो एविडेंस डायरेक्टली ऑडिटर को मिला वो ज्यादा रिलायबल है कि जो मैनेजमेंट के थ्रू मिला? डायरेक्ट क्यों? मैनेजमेंट के थ्रू अगर हमें एविडेंस मिला, मैनेजमेंट उसमें चेंजेस कर सकती है, ठीक है। खास तौर पे आपको पता है आजकल तो बड़े बड़े सॉफ्टवेयर आ गए हैं, आप किसी भी डॉक्यूमेंट को स्कैन करें, एग्जैक्ट इमेज सामने आ जाता है, थोड़ा सा सॉफ्ट कॉपी में चेंज कर दे, दोबारा प्रिंट निकालें, डिटेक्ट करना मुश्किल हो जाता है असल कौन है नकल कौन है। तो डायरेक्ट इसीलिए ऑडिटर ये कहता है कि जो एविडेंस मुझे डायरेक्टली मिला ना, ये मेरे लिए ज़्यादा रिलायबल है मैनेजमेंट के थ्रू जो मिला उसकी निस्बत। ओरिजिनल एविडेंस फोटोकॉपी की निस्बत ज़्यादा रिलायबल है, ठीक है। एक एविडेंस आप एक्सपेक्ट करते हैं, उसने एक और इंगेजमेंट में क्वेश्चन था, उसने कहा जी अच्छा, बल्कि एक और केस स्टडी, दो दो केस स्टडी मेरे जहन में आ गई। पहली केस स्टडी, उसने कहा आपने एक स्टैट्यूटरी ऑडिट कंप्लीट किया है, आपके क्लाइंट ने आपको कहा कि एक और फ्रेमवर्क के मुताबिक भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हमने प्रिपेयर किए, आप उसका ऑडिट कीजिए। वो फ्रेमवर्क कौन सा है? वो किसी फॉरेन कंट्री पेरेंट कंपनी की कंट्री का फ्रेमवर्क है। अब उसने कहा बताइए आप क्या फैक्टर्स इवैल्यूएट करेंगे इस सिचुएशन में with respect to other audit report, क्या करेंगे? हमने एक देखना है फ्रेमवर्क एक्सेप्टेबल है कि नहीं, फिर हमने देखना है इस सिचुएशन का हमारी रिपोर्ट पे क्या इंपैक्ट आएगा। अगर स्पेशल पर्पस फ्रेमवर्क है जो दूसरी कंट्री यूज कर रही है, स्पेशल पर्पस फ्रेमवर्क है, फिर क्या इफेक्ट आएगा? एमसीसी में। और अगर स्पेशल पर्पस नहीं है, जनरल पर्पस फ्रेमवर्क है, फिर क्या इफेक्ट आएगा? फिर एमसीसी मैटर तो नहीं आएगा, अदर मैटर आएगा। अदर मैटर क्यों आएगा? हाँ, two sets of financial statement की वजह से। इसी तरह एक क्वेश्चन में उसने थोड़ा सा चेंज किया इसको सिचुएशन, उसने कहा आपको, बल्कि सिचुएशन बिल्कुल डिफरेंट है। उसने कहा आपको सिंगापुर में एक कंपनी है, उसकी तरफ से प्रपोजल मिला कि आप हमारी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का ऑडिट करें, लेकिन उसने कहा हम ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो आपको नहीं पाकिस्तान में भिजवा सकेंगे, हाँ अटेस्टेड फोटोकॉपीज आपको भिजवा देंगे, फोटोकॉपीज आपको भिजवा देंगे। बताइए क्या फैक्टर्स कंसीडर करेंगे इस सिचुएशन में? क्या applicable financial reporting framework acceptable है कि नहीं? हो गया। और
सर एविडेंस की रिलायबिलिटी देखनी है, जो एविडेंस
डॉक्यूमेंट की रिलायबिलिटी
एविडेंस की रिलायबिलिटी को देखना पड़ेगा, क्या
जो टेस्ट में वो
यानी कि जो
कि क्या हमें फोटोकॉपी से सफिशिएंट अप्रोप्रिएट ऑडिट एविडेंस मिल जाएगा कि नहीं मिलेगा।
ऑथराइज्ड पर्सन
इसमें सबसे अहम चीज आप भूल गए प्रैक्टिकली, क्या ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स? नहीं, ये भी ठीक है, रेलिवेंट है कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हमें क्या फोटोकॉपी से सफिशिएंट अप्रोप्रिएट ऑडिट एविडेंस मिलेगा? मे बी कुछ जगहों पे मिल जाए, कुछ जगहों पे हमें ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स चाहिए हो। ठीक है, चले वहाँ पे हमारे पास डिफरेंट ऑप्शंस होंगी, वहाँ पे कंपोनेंट ऑडिटर को एंगेज कर सकते हैं या विजिट करवा सकते हैं अपने किसी टीम मेंबर का ज़रूरत पड़े तो। सबसे अहम क्वेश्चन जो प्रैक्टिकली हमने देखना है, भाईजान उस सिंगापुर में बंदा दूसरी कंट्री में क्लाइंट बैठा है, क्या उस जुरिस्डिक्शन में ऑडिटर नहीं होते? क्यों हमें अप्रोच कर रहा है, क्या रीज़न है? क्या हमें इसको इंक्वायर नहीं करना चाहिए? आपके पास कोई क्लाइंट आएगा तो आप कहेंगे भाई वो उधर के ऑडिटर मर गए हैं सारे, क्या उधर क्यों, उधर, उससे क्यों नहीं आपने एंगेजमेंट करवाई? तो हमें इसको भी कंसिडर करना चाहिए। हो सकता है उधर किसी ऑडिटर ने ना कर दिया, वो कोई करप्ट काम करवाना चाहता है, या वहाँ लोकल लेवल पे क्लाइंट की रेपुटेशन अच्छी नहीं है। ठीक, तो बहरहाल ये एविडेंस है, ये मुझे उससे याद आया कि फोटोकॉपीज जो होंगी वो लेस रिलायबल एविडेंस होती है। तो हमें इस तरह की सिचुएशन में जहाँ पे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल नहीं है वहाँ पे ज़्यादा क्रिटिकल होना है। फिर डॉक्यूमेंट्री एविडेंस मोर रिलायबल, ज़बानी कलामी नहीं। ठीक है, अगर कोई क्रिटिकल रूटीन के मैटर है आपको इजाज़त है, आपने किसी भी मैनेजमेंट के बंदे से इंक्वायरी की, ज़बानी कलामी एविडेंस उसने आपको बताया, आप उसको अपने पास लिख लें, इजाज़त है। लेकिन जो क्रिटिकल या इंपॉर्टेंट मैटर्स होते हैं उनके ऊपर क्या करना है हमने, उनका डॉक्यूमेंट्री होना ज़रूरी है। अभी आपकी जजमेंट होगी कि कौन सा मैटर आप ओरल फॉर्म में एक्सेप्टेबल है आपके लिए और कौन सा रिटन फॉर्म में होना चाहिए। ठीक है, लेकिन यहाँ पे बता ये रहा है कि डॉक्यूमेंट्री एविडेंस ज़्यादा रिलायबल है, इसलिए अगर कोई क्रिटिकल इशू है, रिस्की एरिया है, तो वहाँ पे आपने ज़्यादा से ज़्यादा एविडेंस डॉक्यूमेंट्री फॉर्म में ऑब्टेन करना है। और अगर इंटरनल कंट्रोल स्ट्रांग हो तो फिर इंटरनल एविडेंस भी रिलायबल हो सकता है। Normally internal evidence less reliable होता है, लेकिन अगर कंट्रोल स्ट्रांग हो ज़्यादा रिलायबल हो सकता है। ये कुछ जनरल रूल्स हैं रिलायबिलिटी के, लेकिन इनके कुछ एक्सेप्शंस भी हैं। जैसे नॉर्मल रूल ये है कि external evidence is more reliable than internal evidence, लेकिन स्टैंडर्ड ये कहता है अगर एक्सटर्नल पार्टी इंडिपेंडेंट नहीं है, वो कोई रिलेटेड पार्टी है, डेटर है, रिलेटेड पार्टी है, उसको कंफर्मेशन लेटर सेंड करेंगे, रिलायबल एविडेंस नहीं। क्यों? रिलेटेड, इंडिपेंडेंट नहीं है। इसी तरह अगर कोई पार्टी है तो आउटसाइड लेकिन नॉलेजेबल नहीं है, मैटर के ऊपर टेक्निकल नॉलेज उसका नहीं है, क्या वो आपके लिए रिलायबल एविडेंस होगा? ठीक है, एक कंफर्मेशन लेटर आप भेजते हैं कॉर्पोरेट क्लाइंट्स को, एक कंफर्मेशन लेटर भेजा आपने इंडिविजुअल क्लाइंट्स को, कंफर्म, ठीक है, हमारे क्लाइंट के कुछ लेटर्स हैं कॉर्पोरेट क्लाइंट्स, कुछ हैं इंडिविजुअल, दोनों से जवाब आया, किसका ज्यादा रिलायबल है? कॉर्पोरेट क्लाइंट्स का। क्यों? उनके पास इंफॉर्मेशन ज्यादा होती है, उनका प्रॉपर अकाउंटिंग सिस्टम होता है, इंडिविजुअल इतने नॉलेजेबल नहीं होते। तो इन रूल्स की एक्सेप्शन जरूर है, लेकिन ये जनरल रूल है रिलायबिलिटी के। क्लियर? तो एविडेंस हमारा सफिशिएंट भी होना चाहिए, अप्रोप्रिएट भी होना चाहिए। अप्रोप्रिएट ना का मतलब रेलिवेंस और रिलायबिलिटी दोनों।
ठीक है, रेलिवेंस एग्जाम में अगर हमसे कोई पूछे, हम इवेल्युएट कर लेंगे कि ये प्रोसीजर इस असर्शन से रेलिवेंट है कि नहीं है, ये डिसीजन कर लेंगे ना। इसके लिए आपका असर्शन वाला कंसेप्ट अहम होना चाहिए। रिलायबिलिटी ऑफ एविडेंस इंश्योर कर लेंगे। अगर हमसे वो कहे कि जी बताइए इसके डॉक्यूमेंट में कोई इशू तो नहीं है, इस प्रोसीजर में कोई इशू तो नहीं, तो हमें रिलायबिलिटी के पॉइंट्स को सामने रखना चाहिए। जी आगे चलते हैं, सोर्सेज ऑफ एविडेंस ये हमने स्टडी कर लिया, within the entity, outside the entity, management expert. अच्छा एक अहम चीज़ आपके साथ शेयर कर लूँ, प्रोसीजर फॉर्म ड्यूरिंग, बाकी ठीक है प्रीवियस। ये एक्सपर्ट, क्या हम अपने ऑडिट में एक्सपर्ट को यूज कर सकते हैं जब स्पेशलाइज्ड नॉलेज या स्किल रिक्वायर्ड हो? एक्सपर्ट ऑडिटिंग स्टैंडर्ड में दो तरह के हैं। एक वो एक्सपर्ट जो मैनेजमेंट यूज करती है फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करने के लिए, क्योंकि अगर किसी एसेट की वैल्यूएशन करनी है तो मैनेजमेंट ने तो हमसे पहले की होगी ना, ऑडिटर से पहले। भाई अगर फिक्स एसेट को रीवैल्यू करवाना है, हमारी बारी तो बाद में आएगी ना एक्सपर्ट को यूज कर, पहले तो मैनेजमेंट ने डिसीजन किया होगा कि मैं रीवैल्यूएशन मॉडल अडॉप्ट किया है तो एक्सपर्ट को इंगेज करना। तो एक एक्सपर्ट होता है मैनेजमेंट का एक्सपर्ट, जिसको मैनेजमेंट एक्सपर्ट से क्या मुराद है, वो एक्सपर्ट जिसको मैनेजमेंट यूज करती है फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करने के लिए। ये एक्सपर्ट की डिस्कशन यूज हुई है 500 में। एक एक्सपर्ट वो होता है जिसे कहते हैं ऑडिटर्स एक्सपर्ट। वो कौन सा एक्सपर्ट है? जिसे 620 का, जिसे ऑडिटर ने यूज किया, किस लिए? किस लिए ऑडिटर ने किस लिए यूज किया? शाबाश, वेरिफिकेशन के लिए। जो ऑडिटर एक्सपर्ट है ना, उसकी डिस्कशन कहाँ हुई है? 620 में। जो मैनेजमेंट एक्सपर्ट है उसकी डिस्कशन, यानी मैनेजमेंट के, अच्छा एक क्वेश्चन मुझे यहाँ बताइए, मैनेजमेंट ने एक्सपर्ट को यूज किया, क्या ऑडिटर सेम मैनेजमेंट एक्सपर्ट के वर्क को यूज कर सकता है ऑडिटर एक्सपर्ट अपॉइंट किए बगैर? डिपेंड करता है उसकी कंपिटेंस पे, उसकी कैपेबिलिटी। लेकिन अगर वो कॉम्पिटेंट है, कैपेबल है, ठीक है, मार्केट से उठाया है, एम्प्लॉय नहीं है, उसका कोई रिलेशनशिप नहीं है, लेना देना नहीं है, तो क्या ऑडिटर में, अच्छा ध्यान से सोच के जवाब दीजिएगा, इससे दो स्टैंडर्ड निकलेंगे। क्या ऑडिटर मैनेजमेंट के अपॉइंट किए हुए एक्सपर्ट यानी मैनेजमेंट एक्सपर्ट के वर्क को यूज कर सकता है एज एविडेंस, कि अपना एक्सपर्ट अपॉइंट करना लाजमी है? कर सकता है, शाबाश। अगर ऑडिटर मैनेजमेंट एक्सपर्ट को यूज करता है, उसके वर्क को यूज करता है एज एविडेंस, तो उसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है? आंखें बंद करके तो रिपोर्ट पे एतबार नहीं कर लेगा ना, उसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है इस केस में? ये कौन सा स्टैंडर्ड बताता है? ISA 500।
और अगर ऑडिटर डिसाइड करता है कि नहीं मैनेजमेंट का एक्सपर्ट फारिग है, ये कॉम्पिटेंट नहीं है, ये पिछले कई सालों से मैनेजमेंट से मिलकर काम कर रहा है, एक ही चीज़ के ऊपर दो दो तीन तीन चार चार दफ़ा रिपोर्ट दे देता है, तो इसके काम पे रिलाई नहीं करना चाहिए। फिर वो क्या करेगा, अपना एक्सपर्ट, ऑडिटर एक्सपर्ट, वो कहाँ पे यूज हुआ, सिक्स। क्या उस सूरत में भी उसकी कुछ जिम्मेदारी है? यस। और इंटरेस्टिंगली दोनों केसेस में रिस्पॉन्सिबिलिटी तकरीबन सेम है, तकरीबन सेम है, सिवाय इक्का दुक्का कि जी अगर अपना एक्सपर्ट अपॉइंट किया ना, उसके साथ उसने कुछ टर्म्स को एग्री करना है जो कि मैनेजमेंट एक्सपर्ट को यूज़ करें तो ऑडिटर नहीं एग्री करता, वो तो मैनेजमेंट ही एग्री करती है ना। इक्का दुक्का छोटी मोटी चीज़ों का फ़र्क है, वरना जो ओवरऑल रिस्पॉन्सिबिलिटी है दोनों केसेस में सेम है। इसीलिए मैं मैनेजमेंट एक्सपर्ट यहाँ पे नहीं पढ़ा रहा, कहाँ पे पढ़ाऊंगा, सिक्स ट्वेंटी में। रिस्पॉन्सिबिलिटी सेम है। क्या है, दो काम करो भाई, जब कभी एक्सपर्ट, चाहे मैनेजमेंट का एक्सपर्ट हो चाहे ऑडिटर का एक्सपर्ट हो, उसने जो आपको रिपोर्ट दी आंखें बंद करके एतबार नहीं करना। दो काम करने हैं, पहला एक्सपर्ट को वैल्यूएट करो, दूसरा उसकी रिपोर्ट को वैल्यूएट करो, एडिक्वेट है कि नहीं। कैसे करना ये बाद में देखेंगे। ये क्लियर हो गया। और अगर कभी एक्सपर्ट के वर्क को यूज किया हमारी रिपोर्ट पे, एक इफेक्ट लाजमी आता है, क्या, की ऑडिट मैटर। शाबाश, की ऑडिट मैटर यूज करते हैं। अभी हमने स्टैंडर्ड नहीं ना पढ़ा की ऑडिट मैटर वाला, है ना, लेकिन आपको एग्जाम्पल्स पता चल रहे हैं ना। जब कभी रिवैल्यूएशन हो की ऑडिट मैटर, इंपेयरमेंट हो की ऑडिट मैटर,
सर मैनेजमेंट एक्सपर्ट हो या ऑडिटर एक्सपर्ट हो दोनों केसेस में करते हैं।
मैनेजमेंट एक्सपर्ट को वर्क को यूज किया हो या ऑडिटर एक्सपर्ट के वर्क को यूज किया हो, दोनों सूरतों में की ऑडिट मैटर आएगा। क्लियर हो गया। अच्छा, अब इस स्टैंडर्ड का छोटा सा एरिया जिसके ऊपर जब कभी टेस्टिंग करता है, इसी कंसेप्ट के ऊपर टेस्ट करता है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे अहम स्टैंडर्ड पढ़ते हुए छोटा सा एरिया। कंसेप्ट क्या है? कंसेप्ट बिल्कुल सिंपल, क्या क्या ये डिफरेंट सोर्सेज से आपको एविडेंस मिला? क्या सारे एविडेंस की रिलायबिलिटी एक जैसी होती है? किसी की कम किसी की ज्यादा। अच्छा, एक चीज में रखिएगा, लेस रिलायबल होना और चीज है, रिलायबिलिटी डाउटफुल होना और चीज है। रिटन एविडेंस ज्यादा रिलायबल है कि ओरल? और ओरल एविडेंस लेस रिलायबल है, ये हमें ये कंसेप्ट बता रहा है। लेकिन एविडेंस डाउटफुल होना और चीज है। सीएफओ से एक चीज पूछी, मैनेजर अकाउंट से एक चीज पूछी, दोनों ने फर्क बताई।
अब बताइए इसकी बात रिलायबल है कि इसकी बात? क्या हमने ऐसा कहीं पढ़ा है कि हायर अथॉरिटी का जो एविडेंस मिलेगा वो मोर रिलायबल है, लोअर अथॉरिटी वाले का लेस रिलायबल? नहीं पढ़ी बात, नहीं पढ़ी। यहाँ पे एविडेंस इनकंसिस्टेंट है। जब कभी इनकंसिस्टेंट हो, याद रखिए असूल की बात सुन लीजिए, कोई दस जगहों पे कंसेप्ट ऑडिटिंग स्टैंडर्ड में यूज हुआ होगा कि जब कभी आपके दो सोर्सेज से एविडेंस लें और वो इनकंसिस्टेंट हो, आपने किसी एक सोर्स को ट्रू नहीं मानना। लॉजिकल कंक्लूजन क्या कहता है? ए ने कुछ और कहा, बी ने कुछ और कहा, ए सीनियर है, बी जूनियर है, ए एक्सटर्नल पार्टी है, बी इंटरनल पार्टी है, कौन ज्यादा रिलायबल है? कोई नहीं। यहां पे इनकंसिस्ट, यहां पे डाउट्स क्रिएट होंगे। लॉजिकली हमने क्या सोचना है, दोनों में से कोई भी ठीक हो सकता है, कोई भी गलत। दोनों की स्टेटमेंट पे डाउट क्रिएट हो गए। लॉयर ने कहा कंपनी के खिलाफ केस है, चल रहा है, सीएफओ ने कहा कोई केस नहीं है, कौन सच्चा? फौरन नहीं डिसीजन करना, जहन में आता है लॉयर सच्चा, एग्जाम में नहीं करना। लॉजिकली सोचे, हो सकता है लॉयर के पास अपडेटेड इंफॉर्मेशन ना हो, उन्होंने कोई सीएफओ ने कोई सेटलमेंट कर लिया उसके साथ। ये भी हो सकता है सीएफओ के पास अपडेटेड इंफॉर्मेशन ना हो, केस डायरेक्ट उसका लेटर जो है वो लॉयर के पास पहुंचा हो, कुछ भी हो सकता है। तो याद रखें जब कभी डिफरेंट सोर्सेज में इनकंसिस्टेंसी होगी, एग्जाम में हमेशा आपने क्या करना है, पहले ये लिखनी है पहली लाइन, इनकंसिस्टेंसी की वजह से दोनों पे डाउट क्रिएट हो रहा है, हम फर्दर प्रोसीजर परफॉर्म करके इश्यू को रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे। फर्दर क्या करेंगे? फर्दर प्रोसीजर। और फिर आपने बताना है अगर ये सही साबित हुआ तो क्या करना है, अगर ये सही साबित हुआ तो क्या करना है, दोनों पॉसिबिलिटीज डिस्कस करनी है। फॉर एग्जाम्पल, अब मैं डिफरेंट स्टैंडर्ड से एग्जाम्पल उठा के आपके सामने शेयर कर रहा हूं, ये जनरल जनरल बात करता है, स्पेसिफिक सिचुएशन आपके सामने रख रहा हूं। पहले इजी एग्जाम्पल, हमारा एक स्टैंडर्ड है ISA 505, जो प्रोबेबली कल के लेक्चर में हम पढ़ेंगे, एक्सटर्नल कंफर्मेशन। हमने क्लाइंट से पूछा, भाई तुमने अपने क्लाइंट से चार्ज करा, तुमने कंफर्मिंग पार्टी अपने डेटर से कितने पैसे लेने हैं? उसने कहा पाँच मिलियन। कंफर्मेशन लेटर सेंड किया, उस पार्टी ने कहा चार मिलियन देना है। कौन सच्चा है कौन झूठा? डाउट क्रिएट हो रहा है। यह है इनकंसिस्टेंसी की एग्जांपल, डाउट। यहां पे आप क्या करेंगे? फर्दर प्रोसीजर परफॉर्म करेंगे। वो सिचुएशन के लिहाज से आप लिख सकते हैं कि हम देखेंगे डिफरेंस किस चीज़ की वजह से है, गुड्स की वजह से फ़र्क है तो गुड डिस्पैच नोट वगैरह चेक करेंगे, अगर पेमेंट की वजह से फ़र्क है तो देखेंगे पेमेंट कब किसने किसको सेंड की, कब रिसीव हुई वगैरह वगैरह। फिर उसके बाद अगर साबित होता है कि जी ये थर्ड पार्टी कंफर्मिंग पार्टी के रिकॉर्ड में मिस्टेक, उसके रिकॉर्ड में भी तो गलती हो सकती है, अगर उसका तो फिर क्या करना है? फिर कुछ नहीं। लेकिन अगर पता चले हमारे क्लाइंट के रिकॉर्ड में मिस स्टेटमेंट है, फिर क्या करना है? फिर उसे कहना ठीक करो, शाबाश, उसने ठीक कर दी, अब क्या करना है? शाबाश। ये कैफ लेवल तक होता था, कुछ भी नहीं। वो कहता है आप ये नहीं सोचेंगे कि क्लाइंट के रिकॉर्ड में गलती किस वजह से हुई है, कहीं क्लाइंट ने जानबूझ के इसको ओवरस्टेट तो नहीं किया हुआ था, या और कुछ जानबूझ के ना भी सही, इससे ये नहीं पता चलता क्लाइंट के कंट्रोल्स वीक है। क्या हमारा रिस्क इंक्रीज नहीं होना चाहिए, खासतौर पर रिस्क ऑफ फ्रॉड? बिल्कुल। और अगर पता चले जानबूझ के सेल्स को ओवरस्टेट किया गया था, मैनेजमेंट की इंटेग्रिटी भी डाउटफुल होगी। ठीक है, ये चीज। आगे चलें, एक और एग्जाम्पल, ये 505 की एग्जाम्पल थी, 720 की एग्जाम्पल सुने। 720 स्टैंडर्ड है अदर इंफॉर्मेशन। अदर इंफॉर्मेशन पता ना आपको, डायरेक्टर रिपोर्ट वगैरह, रिपोर्ट का एक एलिमेंट होता है। वो कहता है अगर आपने अपना ऑडिट कर लिया, फाइनेंशियल स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, डायरेक्टर रिपोर्ट पढ़ी, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में सेल्स लिखी हुई है 500 मिलियन, डायरेक्टर रिपोर्ट में लिखी हुई है 550 मिलियन फॉर एग्जांपल, और 50 मिलियन मटेरियल है, सिग्निफिकेंट है। आप अपनी रिपोर्ट पे ओपिनियन कौन सा देंगे? Opinion on financial statements unmodified. क्यों भला, हम तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट। अच्छा मुझे ये बताइए, अभी वापस आ जाएं, ये है फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ये है अदर इंफॉर्मेशन, दोनों में है इनकंसिस्टेंसी। बताइए कौन सी ठीक कौन सी गलत? हाँ, ये, ये लिखना था पहली लाइन ये कि इनकंसिस्टेंसी है, बज़ाहिर ये लगता है कि ये तो हमने सारी फाइनेंशियल में चेक की होंगी, इनमें तो गलती हो नहीं सकती, लेकिन लॉजिकली सोचे जब कभी दो चीज़ें इनकंसिस्टेंट हैं, हमें लॉजिकली सोचना हो सकता है हमारे पास पहले सही इंफॉर्मेशन ना पहुंची हो, डायरेक्टर बोर्ड में अब उन्होंने सही इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज की हुई है, तो हमेशा पहले ये लाइन लिखेंगे इनकंसिस्टेंसी है, फर्दर प्रोसीजर परफॉर्म करके वैल्यूएट करेंगे क्या ठीक, क्या चीज़ ठीक है क्या गलत है। वो डायरेक्टर से डिस्कशन कर सकते हैं उस चीज़ के ऊपर, हम सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स को चेक कर सकते हैं फर्दर। अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में पता चला मिस स्टेटमेंट है, क्या करना? ओपिनियन मॉडिफाइड, डायरेक्ट कंक्लूजन पे नहीं पहुंचना, पहले मैनेजमेंट से रिक्वेस्ट नहीं करेंगे करेक्ट कर दें, मैनेजमेंट से रिक्वेस्ट करेंगे करेक्ट करें, मैनेजमेंट ने नहीं किया ओपिनियन मॉडिफाई कर दिया तो अनमोडिफाइड ओपिनियन। अच्छा अगर पता चला अदर इंफॉर्मेशन गलत है, मैनेजमेंट से रिक्वेस्ट करेंगे इसको करेक्ट कर। अगर मैनेजमेंट इसे करेक्ट कर देती है तो ठीक है, अदर इंफॉर्मेशन में क्या लिखेंगे? We have nothing to report in this regard. लेकिन अगर मैनेजमेंट अदर इंफॉर्मेशन को ठीक नहीं करती, फाइनेंशियल स्टेटमेंट ठीक है, अदर इंफॉर्मेशन गलत है और मैनेजमेंट इसको ठीक नहीं करती, क्या करेंगे? हाँ, ओपिनियन अभी भी अनमोडिफाइड आएगा, लेकिन अदर इंफॉर्मेशन के पैरा में लिखेंगे क्या कि we have nothing to report except for this matter, और उस मैटर को डिस्कस कर देंगे। क्लियर? कुछ और भी चीज तो नहीं है? फिर वही कैफ लेवल पे आकर रोके भाई मैनेजमेंट अदर इंफॉर्मेशन में गलती है, कंफर्म हो गया गलत है, आपने मैनेजमेंट को कह भी दिया गलत है, मैनेजमेंट फिर भी इसको ठीक नहीं कर रही, आपने रिपोर्ट में तो लिख दिया, अब सोचेंगे नहीं कि मैनेजमेंट क्यों नहीं ठीक कर रही। एक होता है फैक्चुअल मिस्टेक, ये हमारा सैम्पलिंग फाइव थर्टी है, वो हमें बताता है मिस्टेक की टाइप्स होती हैं। एक होता है फैक्चुअल मिसस्टेटमेंट, एक होती है जजमेंटल मिसस्टेटमेंट। जजमेंटल मिसस्टेटमेंट क्या है कि मेरे ख्याल में provision for bad debt ten percent है, ऑडिटर के ख्याल में एट परसेंट है, जजमेंट का फर्क आ गया। ये चले फिर भी समझ आता है। एक फैक्चुअल मिसस्टेटमेंट है, वाउचर सामने पड़ा हुआ रिपेयर का दस हजार का, मैनेजमेंट ने हजार रिकॉर्ड किया हुआ है, ऑडिटर कह रहा है भाई दस हजार करो, मैनेजमेंट कह रही है हमने नहीं करना। बताइए दोनों तरह की मिसस्टेटमेंट क्या एक जैसी है? नहीं। दूसरी वाली में लग रहा है कि मैनेजमेंट क्लियरली अंधी हुई हुई है, वो कुछ ना कुछ उनका ऑब्जेक्टिव है खास। तो इसीलिए अगर मैनेजमेंट के सामने मिसस्टेटमेंट फैक्चुअल आ जाए, कंफर्म हो जाए, फिर भी मैनेजमेंट इसको करेक्ट नहीं करे, याद रखें ये हमेशा मैनेजमेंट की इंटेग्रिटी पे डाउट क्रिएट करता है, डाउट क्रिएट करता है। क्लियर हो गया जी? डाउट्स, डाउट्स वाले ये केस स्टडी में पूछेगा, और ये एविडेंस किसी भी तरह का हो सकता है, जरूरी नहीं है एक इंटरनल एक एक्सटर्नल हो, दोनों एक्सटर्नल भी हो सकते हैं, दोनों इंटरनल भी हो सकते हैं। वो फिर आपको केस स्टडी के लिहाज से पहचान के आगे डिस्कशन को लेके जाना पड़ेगा। ठीक है, ये एक पास पेपर की एक केस स्टडी भी है, उसकी बल्कि मैंने रिकॉर्डिंग दी है, आपके साथ शेयर करूंगा। उसमें उसने कहा एक वैल्यूअर है मैनेजमेंट का एक्सपर्ट, उसने एक महीना पहले कोई और रिपोर्ट दी, एक महीने बाद उसी चीज के ऊपर रिपोर्ट बदल के दे दी। अब बताइए इनकंसिस्टेंसी है कि नहीं? हालांकि सोर्स यहाँ पे एक ही है अगर देखा जाए, मैनेजमेंट का एक्सपर्ट, ठीक है, लेकिन हो सकता है जोर जबरदस्ती करके उससे रिपोर्ट निकलवा ली गई हो। क्वेश्चन में फिर हम बाकी की इंफॉर्मेशन में देखेंगे, उसने कोई ना कोई निशानी दी होगी कि पहले दोबारा रिपोर्ट की क्या जरूरत पेश आई। क्लियर हो गया? 500 में सबसे अहम ये कंसेप्ट है केस स्टडी के पॉइंट ऑफ व्यू से। आगे चलते हैं।
इंटीग्रिटी जहाँ पे भी होगी विड्रॉल की बात करनी करनी है।
इंटेग्रिटी जहां पे भी डाउटफुल होगी विड्रॉल की बात करनी है, ठीक है, करनी है। अगर मार्क्स ज्यादा हो फिर तो जरूर करनी है, वरना कर सकते हैं। Part B audit procedure, audit evidence पढ़ा, ऑडिट एविडेंस कैसे मिलेगा? ऑडिट प्रोसीजर परफॉर्म करने से। अच्छा, यहां पे ज़हन में रखिए कंसेप्ट, कैफ लेवल पे आपको याद है एक सिस्टम छोटा सा हम बनाया करते थे, जो स्टूडेंट कैफ लेवल पे पढ़े मेरे, इनपुट प्रोसेसिंग आउटपुट। अगर फर्ज कीजिए हम कहते हैं ये काउंटिंग सिस्टम है, ये काउंटिंग सिस्टम है, काउंटिंग सिस्टम की आउटपुट क्या होती है? Financial statements. इनपुट क्या है? ट्रांजैक्शंस। प्रोसेसिंग क्या है? इंटरनल कंट्रोल। कंसेप्ट क्या बना कि डिफरेंट ट्रांजैक्शन, सेल्स की हो, परचेज की हो, पेरोल की हो, कोई भी ट्रांजैक्शन हो, क्लाइंट के इंटरनल कंट्रोल सिस्टम से गुजरती हैं, फिर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का हिस्सा बनती है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनती है। तो इसका मतलब ये हुआ अगर ट्रांजैक्शन ठीक है और इंटरनल कंट्रोल भी ठीक है तो फिर फाइनेंशियल स्टेटमेंट में चांसेस ऑफ एरर कम है। अगर इंटरनल कंट्रोल स्ट्रॉन्ग है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट में चांसेस ऑफ एरर कम है। अगर इंटरनल कंट्रोल सिस्टम वीक है, क्लाइंट का सिस्टम वीक है, ट्रांजैक्शन होती किसी और दिन है, रिकॉर्ड किसी और दिन हफ्ते बाद होती है, तो फिर फाइनेंशियल स्टेटमेंट में चांसेस एरर के ज्यादा है। बैंक की रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट किसी महीने होती बनती है, किसी महीने नहीं बनती। स्टॉक काउंट तीन तीन चार चार महीने के बाद होता है। अप्रूवल कुछ ट्रांजैक्शन की होती है, कुछ ट्रांजैक्शन की नहीं होती। सेल की ट्रांजैक्शन वो सारा हफ्ता इकट्ठी करते रहते हैं, जुम्मे को सारे के हफ्ते की ट्रांजैक्शन इकट्ठी पास करते हैं। ये सारे वीक इंटरनल कंट्रोल सिस्टम की निशानी है। अगर इंटरनल कंट्रोल सिस्टम वीक हो तो बताइए फाइनेंशियल स्टेटमेंट में रिस्क ऑफ मिस स्टेटमेंट क्या है? ज्यादा। और कंट्रोल स्ट्रांग और रिस्क ऑफ मिस क्या कम। हम किस चीज के लिए जिम्मेदार हैं ऑडिटर? फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे ओपिनियन देना है कि बाकी चीजों पे भी? सिर्फ फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे। तो क्या बाकी चीजों को इग्नोर कर दें? इनको भी कंसीडर करना चाहिए अपने ऑडिट में। किस लिए? रिस्क असेसमेंट के लिए। या ट्रांजैक्शन से पता चलता है हमें इनहेरेंट रिस्क का, इंटरनल कंट्रोल से पता चलता है कंट्रोल रिस्क का, और इनहेरेंट रिस्क और कंट्रोल रिस्क को मिलके क्या बनता है? पढ़ा था, क्या बनता है? Risk of material misstatement. Risk of material misstatement को सामने रख के डिसाइड करते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट में प्रोसीजर क्या होंगे, कम के ज्यादा। अगर रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट ज्यादा, प्रोसीजर ज्यादा। रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट कम, फाइनेंशियल स्टेटमेंट के प्रोसीजर कम। अब सुनिए, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को वेरीफाई करने के लिए जो प्रोसीजर परफॉर्म करते हैं इन्हें हम कहते हैं सब्सटैंटिव प्रोसीजर्स। क्या कहते हैं? सब्सटैंटिव प्रोसीजर्स। और ट्रांजैक्शंस और इंटरनल कंट्रोल को अंडरस्टैंड करने के लिए, इनको वैल्यूएट करने के लिए, इनको जो प्रोसीजर परफॉर्म किए जाते हैं उन्हें कहते हैं risk assessment procedures. Risk assessment procedure क्या है? प्रोसीजर एब्रीविएशन यूज कर लेता हूं, risk assessment procedure. Risk assessment procedure क्या है? Procedure to obtain understanding of entity and internal control. किस लिए? To assess risk of material misstatement. ठीक है। अच्छा, अगर इंटरनल कंट्रोल स्ट्रांग हो ना, रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर से आपको पता चले इंटरनल कंट्रोल स्ट्रांग है, तो फाइनल रिस्क असेसमेंट के लिए इन इंटरनल कंट्रोल को टेस्ट भी किया जाता है कि वो सही ऑपरेट कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। तो अगर इंटरनल कंट्रोल स्ट्रांग हो तो हम एक फर्दर प्रोसीजर भी परफॉर्म कर सकते हैं। ये फर्दर प्रोसीजर रिक्वायर्ड नहीं, ऑप्शनल है। इसे क्या कहते हैं? Test of controls. तो इन शॉर्ट हम अपने पूरे ऑडिट में तीन तरह के प्रोसीजर परफॉर्म करते हैं, risk assessment procedure, test of control, substantive procedure. Practically सबसे अहम या जिन जो, जो सबसे ज्यादा फोकस होता है वो कौन से है? Substantive procedure. लेकिन याद रखें सब्सटेंटिव प्रोसीजर से पहले रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर परफॉर्म करना जरूरी है। इन्हें कहा जाता है ये ड्राइविंग फोर्स है, ड्राइविंग। रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर बताएंगे किस एरिया पे आपने ज्यादा सब्सटेंटिव प्रोसीजर परफॉर्म करना है, किस पे कम करना है। तो पहले रिस्क असेसमेंट, फिर सब्सटेंटिव प्रोसीजर। और अगर रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर से पता चले कि इंटरनल कंट्रोल स्ट्रांग है तो एक और प्रोसीजर भी, कौन से? Test of control. अब मुझे बताइए जल्दी से, रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर का मकसद क्या है? रिस्क असेस करना, अगर के इन्वेंट्री में कितना रिस्क है, सेल्स में कितना रिस्क है, फिक्स एसेट में कितना रिस्क है, पेरोल में कितना रिस्क, रिस्क असेस करना। टेस्ट ऑफ कंट्रोल का मकसद क्या होता है? देखना कि इंटरनल कंट्रोल सही ऑपरेट हो रहे हैं कि नहीं इफेक्टिवली। क्या कंट्रोल अगर वीक हो रिस्क कम होगा कि ज्यादा? ज्यादा। तो हमारे सब्सटेंटिव प्रोसीजर क्या होंगे? सब्सटेंटिव प्रोसीजर का मकसद क्या होता है? फाइनेंशियल स्टेटमेंट में से मिस स्टेटमेंट ढूंढना। सब्सटेंटिव प्रोसीजर का मकसद क्या है? फाइनेंशियल स्टेटमेंट में से मिस स्टेटमेंट ढूंढना। समझ आए प्रोसीजर? अच्छा
सर अगर कंट्रोल ठीक हो फिर भी हम अगर टीओसी तरफ ना जाना चाहें।
अगर कंट्रोल स्ट्रांग है फिर भी हम कहते हैं नहीं हमने टेस्ट ऑफ कंट्रोल परफॉर्म नहीं करना, करें, ये रिक्वायर्ड नहीं है, ये ऑडिटर की जजमेंट। ये दो कंडीशन पूरी हो तो फिर लाजमी होता है, वरना नहीं। कंट्रोल स्ट्रांग है, auditor wants to rely on control, ठीक है। ये अपनी अपनी पार्टनर्स की प्रेफरेंस होती है। कुछ पार्टनर्स जो हैं वो सब्सटेंटिव टेस्टिंग को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, वो कहते हैं कंट्रोल टेस्टिंग छोड़ें, सब्सटेंटिव को ज़्यादा परफॉर्म करें। कुछ पार्टनर ऐसे होते हैं जो टेस्ट ऑफ कंट्रोल स्ट्रांग हो तो उसका बेनिफिट लेते हैं, ठीक है। हमारी फर्म में भी दो ग्रुप होते थे, उनके पार्टनर्स की अपनी अप्रोच होती थी। बल्कि आगे फर्दर अच्छा कि आपने क्वेश्चन रेज कर दिया, सब्सटेंटिव प्रोसीजर में भी दो तरह के प्रोसीजर होते हैं। एक होते हैं एनालिटिकल प्रोसीजर, एक होते हैं test of details. Analytical procedure होता है ऊपर ऊपर से एनालिसिस कर लेना और एविडेंस ले लेना, ठीक है। और टेस्ट ऑफ डिटेल क्या होता है? डिटेल टेस्टिंग करना, ठीक है। मैंने ये देखना, फर्ज कीजिए मेरा एग्री हुआ कि जी क्लास में जितने स्टूडेंट्स होंगे हर स्टूडेंट के मुझे इतने पैसे मिलेंगे, फर्ज कीजिए हज़ार रुपया मिलेगा। एक तरीका क्या है, मैं मैनेजमेंट से लिस्ट लूँ स्टूडेंट्स की, हर के हज़ार हज़ार रुपया हो, आपसे चेक करूँ भाई आपने फीस जमा कराई है कि नहीं, नाम आ रहा है कि नहीं, फीस जमा कराई है नाम आ रहा है कि नहीं, फीस जमा इधर नाम नहीं आ रहा, इसका मतलब है मैनेजमेंट ने मुझे लिस्ट कंप्लीट नहीं दी। एक तरीका ये है टेस्टिंग का। एक और तरीका भी है, क्या मैं देखूँ टोटल पैसे कितने मिले, क्लास में स्टूडेंट्स काउंट करूँ, हज़ार से मल्टीप्लाई कर लूँ। अब, अब मुझे खुद बता, दोनों तरीके ठीक है रेवेन्यू की कैलकुलेशन के लिए। जो पहले वाला तरीका है जिसमें मैं सैंपल उठा के वेरिफिकेशन कर रहा था, इसे क्या कहते हैं, टेस्ट ऑफ डिटेल। और दूसरा वाला तरीका क्या है, स्टैंडर्ड ये कहता है सब्सटेंटिव प्रोसीजर परफॉर्म करना रिक्वायर्ड है, रिस्क असेसमेंट रिक्वायर्ड है, ये तो आपने बता दिया ना ऑप्शनल है, दोनों रिक्वायर्ड है। अच्छा, सब्सटेंटिव प्रोसीजर में एनालिटिकल के टेस्ट ऑफ डिटेल, ये आपकी मर्जी है। कुछ ऑडिटर टेस्ट ऑफ डिटेल को प्रेफर करते हैं, कुछ एनालिटिकल प्रोसीजर को। हम जिस ग्रुप में थे तो हमारे पार्टनर, हमारे सीनियर हमें बताते थे, हमारा तो कभी कभार ही वास्ता होता है पार्टनर के साथ, कि टेस्ट ऑफ डिटेल ज़्यादा परफॉर्म करना है हमने। और हम एक दूसरा ग्रुप होता था उसको बड़े रश्क भरी नज़रों से देखा करते थे, उधर लेट सीटिंग भी नहीं होती थी, क्यों? उनकी ज़्यादा अप्रोच एनालिटिकल होती थी। तो दो, अच्छा कौन सही था कौन गलत, दोनों ठीक थे, अपनी अपनी अप्रोच है। ये ज़रा रिस्क ज़्यादा एड्रेस हो जाता है यहाँ पे रिस्क। एनालिटिकल प्रोसीजर एफिशिएंट तो है, स्टैंडर्ड कहता है ये एफिशिएंट है लेकिन कंपैरेटिवली लेस इफेक्टिव। ये इफेक्टिव तो हैं लेकिन कंपैरेटिवली लेस एफिशिएंट, अपना अपना प्लस माइनस है। आप देखें कुछ ऐसे होते हैं कहते हैं क्या एक ही एरिया पे दोनों परफॉर्म हो सकते हैं? दोनों भी हो सकते हैं, दोनों कर लो, दोनों मर्जी है आपकी। अच्छा, तो मैं बता था ये प्रोसीजर ये है बाय पर्पस। एक है क्लासिफिकेशन ऑडिट प्रोसीजर की बाय टाइप कह लें, बाय टाइप, बाय टाइप, यानी क्या ऑडिट प्रोसीजर की टाइप्स क्या है? सात तरह के ऑडिट प्रोसीजर होते हैं, inquiry, observation, inspection, reperformance, recalculation, external confirmation, analytical procedure. ये कैफ लेवल में तसल्ली से पढ़े हुए हैं आपने, इसलिए एग्जाम्पल शेयर नहीं कर रहा, सिर्फ समझा रहा हूं। एक आधी एग्जाम्पल भी देता जाऊंगा। इंक्वायरी का मतलब क्या है? जबानी कलामी पूछना। सीएफओ से क्या इंक्वायरी करें आप? कोई इंक्वायरी बता दें,
बताएं आपका टोटल पेरोल एक्सपेंस कितना है?
बताएं टोटल पेरोल एक्सपेंस कितना है, बताएं कितने एम्प्लॉइज इस साल आपने रखे हैं नए। यह इंक्वायरी। स्टैंडर्ड कहते हैं इंक्वायरी सबसे ज्यादा परफॉर्म होने वाला प्रोसीजर और सबसे कम रिलायबल प्रोसीजर। इसलिए जब कभी इंक्वायरी करें आपने इसको कॉरोबरेट जरूर करना है। कॉरोबरेट का मतलब क्या है? कंफर्म जरूर करना है कोई दूसरे प्रोसीजर के साथ। Inquiry alone is not sufficient appropriate audit evidence, वरना चाहे कि कब पे सारा ऑडिट खत्म हो जाया करता। Inquiry alone not sufficient appropriate audit evidence, ठीक है। हाँ, और इंक्वायरी भी डिपेंड करता है आप जिससे इंक्वायरी कर रहे हैं वो कितना कॉम्पिटेंट है, कितना ऑनेस्ट बंदा है, ईमानदार है, फिर उसकी इंक्वायरी से एविडेंस हमें ज़्यादा तगड़ा मिलेगा। कॉम्पिटेंट नहीं है, ऑनेस्टी नहीं है, फिर इंक्वायरी का कोई फायदा नहीं, ठीक। ऑब्जर्वेशन का मतलब क्या है?
ऑब्जर्व करना कोई।
देखना, कोई प्रोसीजर चलता हुआ, खुद ना करना। खुद करेंगे तो री परफॉर्मेंस हो जाएगी, किसी को काम करते हुए देखना, यह है observation. Normally test of control के लिए परफॉर्म की जाती है, लेकिन ऑब्जर्वेशन में भी मसला है। क्या
जब देख रहे हो
जब देख रहे हैं उसका एविडेंस तो है,
बाद में क्या?
उससे पहले क्या होता रहा पूरे साल में, बाद में क्या उसका एविडेंस नहीं है। खास तौर पे जब लोगों को पता होता है कि हमें ऑब्जर्व किया जा रहा है, ऑब्जर्व किया जा रहा है, तो वो थोड़ा अलर्ट हो जाते हैं, वो ज्यादा एहतियात से काम करना शुरू हो जाते हैं। तो ऑब्जर्वेशन क्या है? ऑनगोइंग प्रोसीजर को देखना, ठीक है। अगर ऑडिटर स्टॉक काउंट हो रहा है और देख रहा है, क्या मैनेजमेंट स्टॉक काउंट की इंस्ट्रक्शंस को जो मैनेजमेंट ने इंस्ट्रक्शंस दी है, स्टाफ उन इंस्ट्रक्शंस को फॉलो कर रहा है कि नहीं कर रहा, कर रहा है या नहीं कर रहा, जो भी है, ये प्रोसीजर कौन सा हुआ ऑडिटर का? ऑब्जर्वेशन। और अगर ऑडिटर खुद जाके स्टॉक काउंट करना शुरू कर दे कि स्टॉक शीट दो, मैं ये गिनूं कितनी है, ये गिनूं कितनी है, खुद करना शुरू कर, ये क्या है? इंस्पेक्शन, इंस्पेक्शन, ठीक है, ये इंस्पेक्शन। री परफॉर्मेंस इसलिए नहीं सुन लें, री परफॉर्मेंस का मतलब होता है मैनेजमेंट ने जो काम किया एग्जैक्टली वही काम रिपीट करे ऑडिटर, ये होता है री परफॉर्मेंस। ये स्टॉक काउंट री परफॉर्मेंस क्यों नहीं है भला? क्योंकि ऑडिटर एग्जैक्टली वैसे काम नहीं करता जैसे मैनेजमेंट कर रही है। क्यों भला? मैनेजमेंट स्टॉक काउंट कर रही है hundred percent, auditor stock count करता है सैंपल बेस पे, तो वो री परफॉर्मेंस नहीं कहलाएगा।
ठीक है, क्लाइंट ने बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट बनाई, ऑडिटर भी बैंक स्टेटमेंट और जीएल सामने रख के बीआरएस बनाए, ये है रीपरफॉर्मेंस, क्योंकि एग्जैक्टली वैसे ही प्रोसीजर को रिपीट किया जा रहा है। लेकिन मैनेजमेंट हंड्रेड परसेंट पे काम करे, ऑडिटर सैंपल बेस पे काम, वो रीपरफॉर्मेंस नहीं है। वो क्या है? इंस्पेक्शन दो कंटेक्स्ट में यूज होता है, टेंजिबल एसेट्स के लिए और डॉक्यूमेंट्स के लिए। आप इंस्पेक्ट कर सकते हैं सेल इनवॉइस को भी, आप इंस्पेक्ट कर सकते हैं इन्वेंट्री को भी। इंक्वायरी, ऑब्जर्वेशन, इंस्पेक्शन, ये थोड़ा ज़्यादा रिलायबल है क्योंकि रिटन फॉर्म में होता है अगर डॉक्यूमेंट्स हो, और अगर टेंजिबल एसेट्स हैं तो चूंकि डायरेक्ट एविडेंस है, ये ज़्यादा रिलायबल है। रीपरफॉर्मेंस का मतलब सारे का सारा प्रोसीजर ऑडिटर खुद रिपीट कर रहा है। ये भी नॉर्मली टेस्ट ऑफ कंट्रोल में होता है। रीपरफॉर्मेंस और रीपरफॉर्मेंस है यहाँ पे, रीपरफॉर्मेंस और यहाँ पे था ऑब्जर्वेशन, ये ज़्यादातर टेस्ट ऑफ कंट्रोल में होता है। एक्सटर्नल कंफर्मेशन तो आपको पता ही होगा किन किन को सेंड किए जाते हैं, डेटर्स, क्रेडिटर, बैंक को, लॉयर्स को, थर्ड पार्टी के पास इन्वेंट्री है उनको सेंड की जा सकती है। और एनालिटिकल प्रोसीजर, एनालिसिस के अभी मैंने एग्जांपल दी, इसके ऊपर वो स्टैंडर्ड है, आ, इसके ऊपर स्टैंडर्ड है एक्सटर्नल कंफर्मेशन के ऊपर 505, एनालिटिकल प्रोसीजर के ऊपर स्टैंडर्ड है 520, बाकियों के ऊपर कोई अलग से नहीं है। इंक्वायरी की एक स्पेसिफिक टाइप है रिटन रिप्रेजेंटेशन, इसके ऊपर 580 का स्टैंडर्ड है, लेकिन वो उसको अभी लिंक ना करें। अच्छा, ये है टाइप्स, कितनी तरह के प्रोसीजर हो गए? सात। Inquiry, observation, inspection, reperformance, recalculation, external confirmation, analytical procedure. इन सात प्रोसीजर्स को आप तीन तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। इन सारे प्रोसीजर को चाहे तो आप रिस्क असेसमेंट के तौर पे इस्तेमाल कर लें, चाहे इन सातों के सातों को या कोई भी कॉम्बिनेशन टेस्ट ऑफ कंट्रोल में परफॉर्म कर लें, चाहे सातों को सातों को या कोई भी कॉम्बिनेशन सब्सटैंटिव प्रोसीजर। तो ये भी प्रोसीजर है, ये भी प्रोसीजर है। ये क्या है प्रोसीजर? बाय टाइप। और ये क्या है प्रोसीजर? बाय पर्पस। ठीक है, लेकिन क्लासिफिकेशन फर्क है। ये क्लासिफिकेशन बाय टाइप है, ये क्लासिफिकेशन है बाय पर्पस। ये कंसेप्ट है, पहले स्टैंडर्ड ने एक लाइन क्लियरली लिखी हुई है, इनमें से कोई भी प्रोसीजर इनमें से किसी भी पर्पस के लिए यूज हो सकता है। लेकिन कुछ जगह पे स्टैंडर्ड कहता है कि यार रिस्क असेसमेंट के लिए ना नॉर्मली ये ये प्रोसीजर हम ज़्यादा परफॉर्म करते हैं, टेस्ट ऑफ कंट्रोल के लिए हम ये और ये प्रोसीजर ज़्यादा परफॉर्म करते हैं, इंस्पेक्शन भी कर सकते हैं, सब्सटैंटिव प्रोसीजर में हम ये ये प्रोसीजर, प्रेफरेंस हो सकती है, लेकिन जनरल रूल क्या है, किसी भी टाइप का प्रोसीजर किसी भी पर्पस के लिए यूज हो सकता है।
आगे चलते हैं फिर, इसके बाद अब दो छोटे कंसेप्ट हैं, ये स्टडी खत्म। सिलेक्टिंग आइटम्स, सिलेक्टिंग आइटम का मतलब आपके सामने सेल्स का एरिया आ गया, आपने वेरिफिकेशन करनी है। सिलेक्टिंग आइटम का मतलब क्या है? सेल्स के अकाउंट में से ट्रांजैक्शन का सैंपल उठाना है, ट्रांजैक्शन को उठाना है वेरिफिकेशन के लिए। सिलेक्टिंग आइटम में और सैम्पलिंग में फर्क होता है। सिलेक्टिंग आइटम्स का मतलब क्या है? वेरिफिकेशन के लिए आइटम को उठाना। आप वेरिफिकेशन के लिए आइटम उठाएं, आप सारी आइटम्स को भी उठा सकते हैं कुछ एरियाज में, जैसे नॉर्मली लीगल एक्सपेंसेस में हम सारी आइटम्स को उठाते हैं, उनमें रिस्क ज्यादा होता है। आप स्पेसिफिक आइटम्स को भी सिलेक्ट कर सकते हैं चुन के, ठीक है, हाई रिस्क वाली आइटम्स, अनयूजुअल आइटम्स। हमें एक एरिया में, मुझे याद है, हमारे फिक्स एसेट्स का एरिया होता था एक, उसमें क्लाइंट ने कुछ फिक्स एसेट एग्रीमेंट किए हुए थे अपने दूसरी पार्टीज के साथ, तो उनमें से हालांकि मिलियंस की फिगर होती थी एसेट्स के, उनमें से हम एक शेड्यूल बनाया करते थे कि टोटल 200 मिलियन का कॉन्ट्रैक्ट है, अभी तक कितना हिस्सा परफॉर्म हुआ, 150 मिलियन, रिमेनिंग 25% है। स्टेटस को एनालाइज करते थे, वो कैपिटलाइजेशन में भी काम आता था कि कैपिटलाइजेशन में कितना गया सी डब्ल्यू आई बी में, और रिमेनिंग हमने वो कैपिटल कमिटमेंट्स कंटीजेंसी का डिस्क्लोजर देना होता था। उसमें से कुछ एग्रीमेंट ऐसे थे जिनकी नेगेटिव फिगर आ रही थी, यानी नेगेटिव फिगर का मतलब है कि कॉन्ट्रैक्ट हुआ 200 मिलियन का और उस पर 205 मिलियन के एक्सपेंडिचर इनकर हो गए, 5 मिलियन नेगेटिव था। ओवरऑल इस तरह की फिगर देखी, मैंने कहा छोटी छोटी फिगर है छोड़े, लेकिन मैनेजर ने खास तौर पे बड़ी बड़ी फिगर्स को उसने कहा बाद में देखने, पहले ये नेगेटिव फिगर बताएं नेगेटिव क्यों है, असूली तौर पे नहीं होनी चाहिए ना, क्या ये ओवर पेमेंट तो नहीं हो गई। अब मैंने इस पॉइंट ऑफ व्यू से सोचा ही नहीं था कि ओवर पेमेंट भी हो सकती है। तो जिन एरिया अब, अब, अब वो पार्ट अब जो नेगेटिव थी ना, इनके ऊपर उन्होंने मटेरियलिटी लेवल नहीं लगाया कि बड़ी बड़ी फिगर्स में वही पूछूं, नहीं, उन्होंने कहा एक एक एग्रीमेंट जिसकी नेगेटिव फिगर आ रही है मुझे बताओ। वो नहीं, फिर बाद में डिटेल टेस्टिंग करके उसको इन्वेस्टिगेट किया, वो वाकई कुछ मिसस्टेटमेंट्स थे। तो ऐसी आइटम्स जो होती हैं ना, इनको फिर सेलेक्ट किया जाता है जिनमें खास तौर पे कोई रिस्क हो। यह है स्पेसिफिक आइटम सिलेक्शन। एक है selecting all item. Selecting all items का मतलब क्या है, किसी एरिया के अंदर जितनी भी ट्रांजैक्शन है सबको सेलेक्ट कर लो। आपने कभी किया है इस तरह किसी एरिया के ऊपर? इसी तरह स्पेसिफिक आइटम का मतलब क्या है, अपनी जजमेंट की बेस पे डिसाइड करो किन किन ट्रांजैक्शन में रिस्क ज्यादा है। जिनमें रिस्क ट्रांजैक्शन, जैसे मैंने आपको बताया नेगेटिव फिगर वाली, सबको सेलेक्ट कर लो। फिक्स एसेट रजिस्टर देखो, उनमें जिनमें नेगेटिव फिक्स एसेट की वैल्यू आ रही है सबको उठाओ। क्यों? वो लगता है डेप्रिसिएशन, अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन कॉस्ट से भी ज्यादा हो गई है।
ठीक। फिर उसके बाद आता है ऑडिट सैम्पलिंग। सैम्पलिंग का मतलब ये है, ऑल आइटम का मतलब हंड्रेड परसेंट आइटम उठाओ, इसका मतलब क्या है? लेस देन हंड्रेड परसेंट, लेकिन चुन के जिनमें रिस्क है। सैम्पलिंग का मतलब क्या है? लेस देन हंड्रेड परसेंट item उठाओ, लेकिन ऐसे कि पूरी पॉपुलेशन का रिप्रेजेंटेटिव आए। अगर मैं सिर्फ क्लास के इंटेलिजेंट स्टूडेंट्स को उठा के कोई टेस्ट लूँ ना, सिर्फ इंटेलिजेंट, वो कौन सा सेलेक्टिंग आइटम आएगा? स्पेसिफिक आइटम। अगर मैं सबका टेस्ट ले लूं और अगर मैं रैंडमली चुनूं, इस टेबल से, इस बेंच से एक स्टूडेंट आया, एक उससे, एक उससे, एक उससे उठाया, ये क्या सैम्पलिंग। सैम्पलिंग की ब्यूटी पता क्या है? इसमें आप हंड्रेड परसेंट से कम टेस्टिंग करते हैं और सारी की सारी पॉपुलेशन के बारे में बता सकते हैं वो ठीक है कि नहीं। स्पेसिफिक आइटम सिलेक्शन में ऐसे नहीं कर सकते, उसमें जिन आइटम को टेस्ट किया उन्हीं के बारे में बता सकते हैं ठीक है कि गलत, बाकियों के बारे में नहीं। और इसमें तो सारी आइटम्स के बारे में बता सकते हैं, लेकिन वो तो लॉजिकल है कि चेक ही जब सबको किया तो कर सकते हैं। असल हमारा जो फेवरेट प्रोसीजर होता है ना वो ये होता है, हम हंड्रेड परसेंट से कम पे किया और बता सबके बारे में रहे हैं ठीक है कि नहीं, सैम्पलिंग। तो सैम्पलिंग और सेलेक्टिंग आइटम में फर्क है, बताना ये चाह रहा था। फिर है यूज ऑफ मैनेजमेंट एक्सपर्ट, ये मैंने आपको उधर बता दिया। अगर मैनेजमेंट एक्सपर्ट को यूज किया है क्लाइंट ने, अपने एक्सपर्ट को, क्या ऑडिटर उसके वर्क को यूज कर सकता है, उसकी रिपोर्ट को यूज कर सकता है? यस। लेकिन क्या रिपोर्ट को यूज करने से पहले उससे कुछ प्रोसीजर परफॉर्म करना चाहिए, उसकी जिम्मेदारी है। दो बड़ी जिम्मेदारियां, नंबर वन मैनेजमेंट एक्सपर्ट को वैल्यूएट करे, नंबर टू उसके काम को वैल्यूएट करे, एडिक्वेट है कि नहीं। एक्सपर्ट को वैल्यूएट करने का मतलब क्या है? देखिए उसकी कॉम्पिटेंस, उसकी कैपेबिलिटी, उसकी ऑब्जेक्टिविटी, इंडिपेंडेंस वगैरह। उसके वर्क की एडिक्वेसी वैल्यूएट करने का मतलब क्या है? देखिए जो उसने डाटा यूज किया है, जो उसने अजम्पशंस ली हैं, जो मेथोडोलॉजी यूज किया, वो रीजनेबल है कि नहीं, एक्यूरेट है कि नहीं। ठीक है, ये दोनों, ये ये अहम।
सर
और फिर जाहिर है उसके वर्क की अंडरस्टैंडिंग उसने ऑब्टेन करनी है, उसके वर्क को वैल्यूएट करने के लिए, ये काम करने के लिए ना तीस तीन नंबर वाला, दो नंबर वाला काम करना जरूरी है। उसके वर्क को वैल्यूएट करने के लिए उसके वर्क की अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करना जरूरी है।
सर सर जो मैटर जो है वो कॉम्प्लेक्स होते हैं उसके लिए एक्सपर्ट आता है ना,
जी जी, जो मैटर्स कम्प्लेक्स होते हैं उसके लिए एक्सपर्ट आता है नहीं, वो एक्सपर्टीज जो ऑडिटर के पास नहीं है और वेरिफिकेशन करने के लिए वो एक्सपर्टीज चाहिए, उसके लिए एक्सपर्ट आता है।
तो वो उसकी जजमेंट को कैसे वेरीफाई करेगा?
हाँ, कैसे वेरीफाई करते? शाबाश। आप ये देख सकते हैं कि डॉक्टर अच्छा डॉक्टर है कि नहीं। मैं अगर आपसे पूछूं आपके इलाके के अच्छे डॉक्टर कौन है, आप कोई ना कोई नाम बता देंगे। आपको कैसे पता चला वो अच्छा है? आपने उसको ऑपरेशन करते देखा कभी? अगर देखा भी हो कभी तो आपकी बला जाने वो क्या करता रहा अंदर, वो पेट चाक करके उसके अंदर क्या कौन सी उसने किधर मिला, नहीं ना। लेकिन कुछ फैक्टर्स होते हैं, मार्केट में रेपुटेशन होती है, उससे पता चलता है। आप उसके क्लिनिक में जाएं, उसके हालात से पता चल जाएगा, ठीक है, और डिस्कशन करेंगे उससे पता चल जाएगा वो एडवाइस आपको किस तरह की देता है, सफाई सुथराई का इंतजाम है कि नहीं उस जगह पे, जिस जगह पे ऑपरेशन का, इस तरह की चीज़ों से इवैल्यूएशन हो जाती है। कम, जो उसके टेक्निकल प्रोसीजर है वो हम कभी भी वैल्यूएट करने के काबिल नहीं होंगे। इतने ही हम साइंसदान होते हैं, हम खुद ना वेरिफिकेशन कर लेते, वो नहीं। स्टैंडर्ड भी ये बात एक्नॉलेज करता है, लेकिन स्टैंडर्ड ये कहता है कि आप उसके बारे में अपनी अंडरस्टैंडिंग डेवलप कर सकते हैं, एक बेसिक लेवल पे उसकी वैल्यूएशन कर सकते हैं, और वही रिक्वायर्ड है।
वो बेसिक लेवल तो पहले पॉइंट में मीट नहीं हो जाता है।
नहीं, पहले पॉइंट पे ये पता चला है कि बंदा ठीक है कि नहीं।
तो वही तो पता करने का होता है।
ना ना ना, आज, अच्छा मुझे बताएं, सारे चार्टर्ड अकाउंटेंट अच्छा काम करते हैं? बताएं, हुआ नहीं है? चार्टर्ड अकाउंटेंट होना भी अच्छी चीज़ है, लेकिन वो फारग भी तो हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे मैं मुहावरा बोला करता हूँ, ऊंची दुकान और मीठा पकवान। हाँ, ऊंची दुकान पे फीका भी तो हो सकता है। हमने क्या चेक करना है, यहाँ पे क्या चेक कर रहे हैं, दुकान ऊंची होनी चाहिए, ऊंची दुकान। यहाँ पे क्या चेक कर रहे हैं, उसका पकवान भी मीठा होना चाहिए। दोनों चीजें चेक करनी है, फिर हमारा एविडेंस सफिशिएंट अप्रोप्रिएट होगा। क्लियर? और कोई क्वेश्चन? अच्छा, ये था हमारा स्टैंडर्ड ISA 500, ठीक है। इसमें कोई मुश्किल चीज़ तो नहीं थी ना, लेकिन इसमें छोटे-छोटे कंसेप्ट से आपने घर जाके रीडिंग लाजमी करनी है। अब थोड़ी सी ब्रेक करते हैं नमाज के लिए, फिर इसके बाद हम ISA 501 की तरफ चलेंगे।